हे गाइस, welcome all, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है Unacademy के इस प्लेटफॉर्म पर। सारे बच्चे जल्दी से आ जाएं, we are going to start. ठीक है, आज मैं जो आपका डिस्कस करूंगा बच्चे, मैं आप लोगों को आज सबसे पहले तो मैं आप लोगों को Unacademy के बारे में बताऊंगा, इसके Subscription के बारे में बताऊंगा। ठीक है, ध्यान से सुनो, मैं सबसे पहले आपको Unacademy के बारे में बताऊंगा, ठीक है, फिर मैं अपने बारे में बताऊंगा आपको, फिर इसमें जो Subscription है, जो Subscription प्लान्स हैं उसके बारे में बताऊंगा। उसके बाद फिर Unacademy का एक प्रोग्राम आया है, Unacademy का <clears throat> Unacademy का एक प्रोग्राम आया है बच्चे, Unacademy कॉम्बैट। ठीक है, Unacademy कॉम्बैट करके आया है। तो इसके बारे में मैं आप लोगों को एक बार बताऊंगा कि क्योंकि इसमें आप एक्साइटिंग प्राइजेस जीत सकते हो, बहुत ही बढ़िया ये प्रोग्राम आया है Unacademy का। ठीक है, तो आप सभी का बच्चों बहुत बहुत स्वागत है NEET Pro पे। NEET Pro जो है Unacademy का नंबर वन चैनल है, इसमें top educators है, क्वालिटी कंटेंट हाई है, ग्रेटर लर्निंग एक्सपीरियंस है। और मैं हूं Mayur Dubey, ये है मेरी फोटो। मैंने एमएससी बायोटेक्नोलॉजी किया है जामिया हमदर्द न्यू दिल्ली से, 2016 का मैं पास आउट हूँ। मैं मेंटर हूँ सेवरल थाउजेंड नीट एस्पायरेंट्स का, एक्सपीरियंस प्रोफेसर हूँ मैं बॉटनी का। मैंने कोटा, दिल्ली और जयपुर के टॉप इंस्टीट्यूट्स में वर्क किया हुआ है। मेरे जो नोट्स हैं बच्चे वो क्रिस्टल क्लियर हैं, आपको ये हंड्रेड परसेंट समझ में आएंगे। आपको मैं बेस्ट नोट्स प्रोवाइड करूंगा बेस्ट एग्जांपल्स के साथ। ठीक है, अब देखो Unacademy का लर्निंग ऐप आपको डाउनलोड करना है, इसे इंस्टॉल करना है। इसे इंस्टॉल करो बच्चे, इसमें ऑलरेडी थ्री लाख से ऊपर लोग इंस्टॉल कर चुके हैं, डाउनलोड कर चुके हैं। उसके बाद फिर आप अपना रजिस्ट्रेशन करना, फ़ोन नंबर से, फ़ोन नंबर उस पर रजिस्टर करोगे, अपना नाम लिखोगे, आपके फ़ोन नंबर पे ओटीपी जाएगा, तो आप इस तरह से रजिस्टर कर जाओगे। ठीक है, अगर हम लोग बात करें बच्चे, इसमें आपको मिलेगा neet ug कैटेगरी। ठीक है, neet ug कैटेगरी को आपको सेलेक्ट करना है इसमें जाकर के। फिर आपको दिखेगा दो चीज़ें यहाँ पे, प्लस प्लस आइकॉनिक Subscription. ठीक है, दो तरह का Subscription आपको यहाँ पे मिलेगा, प्लस प्लस आइकॉनिक Subscription. दोनों ही Subscription में बच्चे थर्टी आवर्स का लाइव session हर दिन मिलेगा। स्ट्रक्चर्ड कोर्स इंग्लिश और हिंदी में अवेलेबल है यहाँ पे, और सिक्सटी थ्री से ऊपर टॉप एजुकेटर्स ऑलरेडी पढ़ा रहे हैं। <clears throat> न्यू कोर्सेज हर महीने पब्लिश होते रहेंगे, तो इसमें आप लोग पार्टिसिपेट करो जितना भी कर सकते हो। अगर ये जो प्लस Subscription है, ये जो प्लस Subscription है बच्चे, इसमें आपका डेली live क्लासेस चलता रहता है। आप अपने एजुकेटर के साथ इसमें चैट कर सकते हो, इंगेज हो सकते हो आप डिस्कशन पार्ट में, आंसर पूलिंग ऑनगोइंग क्लास में होता रहता है, आपको कहीं पे भी कोई भी प्रॉब्लम नहीं होने वाला है। अगर स्ट्रक्चर्ड कोर्सेज की बात करें तो स्ट्रक्चर्ड कोर्स आपका हिंदी और इंग्लिश दोनों में ही अवेलेबल है। क्लियर है? हम बेसिक से स्टार्ट करते हैं और एडवांस लेवल तक जाते हैं। ठीक है, बेसिक से स्टार्ट करेंगे और एडवांस लेवल तक जाएंगे, यानी कि आपको जो भी मैं पढ़ाऊंगा, चाहे वो एवरेज स्टूडेंट हो, चाहे वो बिलो एवरेज स्टूडेंट हो, चाहे वो अबव द एवरेज स्टूडेंट्स हो, ठीक है। बिलो एवरेज स्टूडेंट्स मतलब कि जिनको थोड़ा सा कम समझ में आता है, यानी कि उनको टाइम लगता है, ए, समझने में, ठीक है। एवरेज स्टूडेंट्स नॉर्मल जैसे स्टूडेंट्स होते हैं वैसे, और जो अबव एवरेज स्टूडेंट्स हैं जो जल्दी समझ जाते हैं कुछ चीज़ों को, ठीक है। तो इन तीनों को ही यहाँ पे जो भी मैं पढ़ाऊंगा हंड्रेड परसेंट समझ में आएगा, इसकी गारंटी मैं दे रहा हूँ। क्लियर है? चलो बहुत अच्छी बात है बच्चे, ठीक है। और आप लोग एक बार चेक कर लो, ठीक है, मेज पे शायद रखा हो। चलो बहुत बढ़िया, मैं एक बार चेक कर लेता हूँ कि ये, ए, मेरी क्लास सही जा रही है या नहीं सही जा रही है। मैं क्योंकि रीचेक करना ज़रूरी होता है कई बार। Yes, class is going fully, yes class बहुत बढ़िया चल रहा है बच्चे, क्लास बहुत अच्छे चल रहा है, यस बहुत अच्छी बात है। अब देखो यहाँ पे मैं आप लोगों को दिखा देता हूँ, यहाँ पे जो देखो लाइव टेस्ट और क्विजेज हैं, इसमें पार्टिसिपेट जरूर करना चाहिए क्योंकि उससे आपको आप इन्हेंस करोगे, ठीक है, क्वेश्चंस के टेक्निक्स को समझोगे, ठीक है। तो लाइव टेस्ट और क्विजेज जो है इसको आप पार्टिसिपेट करो इसमें, इससे आपका परफॉर्मेंस काफ़ी इम्प्रूव होगा बच्चे, और आप अपना डिटेल्ड एनालिसिस कर पाओगे कि आप कितना अच्छा परफॉर्म कर पा रहे हो अगर आप ग्रुप में टेस्ट दे रहे हो तो, ठीक है। ग्रुप इन द सेंस मतलब कि बहुत ही ब्रॉड कैटेगरी पे, बहुत ही लार्ज लेवल पे ग्रुप्स, क्लियर है। और जो भी अनलिमिटेड, Unlimited Access आपको मिल जाएगा यहाँ पे। Unlimited Access का क्या मतलब है, आपने एक Subscription ले लिया तो सारे live classes को देखो, सारे रिकॉर्डेड कोर्सेज को देखो, आपको कहीं पे भी कोई भी रोक टोक नहीं है। क्लियर है बच्चे? अब देखो यहाँ पे जो है आपको आइकॉनिक Subscription की बात करते हैं हम लोग। आइकॉनिक Subscription में क्या होगा बच्चे, आइकॉनिक Subscription में आपको मिल जाएगा एक पर्सनल कोच। पर्सनल कोच क्या करेगा, पर्सनल कोच आपकी preparation strategy को बताएगा कि आपको प्रिपरेशन कैसे करना है, ये पर्सनल कोच काम करेगा। क्लियर है? पर्सनल कोच आपके preparation strategy को बताएगा कि पर्सनल कोच कैसे काम करेगा, ठीक है। वो आपको पूरा बताएगा कि कैसे आपको तैयारी करना है एग्जाम के लिए, आपका पॉइंट ऑफ व्यू क्या होना चाहिए, ठीक है, कैसे आप फिजिक्स को करोगे, कैसे केमिस्ट्री को करोगे, कैसे बॉटनी को करोगे, कैसे जूलॉजी को अटेम्प्ट करोगे, ठीक है। ये सारी चीज़ें जो है वो पर्सनल कोच आपको बताएगा। क्लियर है बच्चे? और आपको यहाँ पे मिल जाएगा स्टडी प्लानर। स्टडी प्लानर क्या करेगा बच्चे, स्टडी प्लानर जो है वो आपको preparation strategy को बताया कि वीकली बेसिस पे कि आपने कैसे प्रिपरेशन करना है। क्लियर है?
वीकली बेसिस बताया कि आपको कैसे प्रिपरेशन करना है, और स्टडी प्लानर जो है वो आपको बताएगा <clears throat> कि आपको तैयारी किस लेवल की करनी है, ठीक है। यानी कि फिजिक्स में कितना प्लान करना है आपको पॉइंट ऑफ व्यू स्टडी, ठीक है। यानी कि जैसे कि आपका एक वीक है, एक वीक में आपने फिजिक्स को कितने चैप्टर्स आपने पढ़ लिए फिजिक्स के, ठीक है। एक वीक में आपने फिजिक्स को कितना टाइम दिया, कितना चैप्टर्स पढ़ लिया फिजिक्स का, केमिस्ट्री का आपने कितना चैप्टर्स पढ़ लिया, बॉटनी के कितने चैप्टर्स आपने पढ़ लिए एक वीक में, और आपके जूलॉजी के कितने चैप्टर्स पढ़ लिए, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें जो है तो ये हैं, ये सारा चीज़ स्टडी प्लानर आपका डिसाइड करेगा, ठीक है, कि आपको किस, कितने टाइम में कितने टारगेट में आपको ये सब अचीव करना है, ठीक है, और वो किस लेवल की तैयारी करनी है ताकि उससे एक भी क्वेश्चन आपका ना छूटे, ठीक है। ये स्टडी प्लानर बताएगा। वीकली बेसिस पे एनालिसिस होगा आपका, ठीक है बच्चे। और ये देखो टेस्ट एनालिसिस जो है यहाँ पे इन डेप्थ होगा। टेस्ट एनालिसिस आपका जो भी करा जाएगा यहाँ पे वो इन डेप्थ टेस्ट एनालिसिस करा जाएगा, यानी कि आपको कैसे तैयारी करना है, आपने कहाँ गलतियाँ की हैं, कहाँ पे आप अपने आप को इम्प्रूव कर सकते हो, वो सारा चीज़ आपको बताया जाएगा। क्लियर है? अब देखो यहाँ पे है टाइम मैनेजमेंट, यानी कि आपको यहाँ पे टाइम मैनेजमेंट भी बताया जाएगा, यानी कि आपने फिजिक्स को कितना टाइम देना है, केमिस्ट्री को कितना टाइम देना है, बॉटनी को कितना टाइम देना है, जूलॉजी को कितना टाइम देना है, कितने टाइम में इनके क्वेश्चंस को अटैम्प्ट करना है एग्जाम में, ठीक है। मान लो जूलॉजी बॉटनी जो है ये आपको मिल गया टोटल सेवेंटी मिनट्स में को, आपको कोशिश करना है कि ये अटैम्प्ट कर लो पूरा, ठीक है। <clears throat> बाकी जो टाइम है वो आप अपना फिजिक्स केमिस्ट्री को दे दो। क्लियर है? तो इस तरह के टाइम मैनेजमेंट अप्रोचेस आपको मिल जाएंगे। और देखो जितना भी बेनिफिट है प्लस का, ये पूरा बेनिफिट आपको मिल रहा है, जितना भी बेनिफिट है प्लस का ये पूरा बेनिफिट आपको यहाँ पे मिल रहा है, ठीक है बच्चे। तो कहीं पे भी कोई भी प्रॉब्लम आपके साथ नहीं होने वाला है। अब देखो प्लस का जो ये पार्ट है, प्लस का यहाँ पे ये देखो यहाँ पे प्लस लिखा हुआ है, इधर लिखा हुआ है आइकॉनिक, ठीक है। बेसिक प्लान जो है इसका, यहाँ पे इंडिया के बेस्ट एजुकेटर्स हैं और यहाँ पे भी आपके इंडिया के बेस्ट एजुकेटर्स हैं, ठीक है। इंटरेक्टिव live classes यहाँ पे भी हो रही हैं, इंटरेक्टिव live classes यहाँ पे भी हो रही हैं। स्ट्रक्चर्ड कोर्स और पीडीएफ यहाँ पे भी है, स्ट्रक्चर्ड कोर्स और पीडीएफ यहाँ पे भी है, ठीक है। लाइव टेस्ट और क्विजेस यहाँ पे भी हैं बच्चे, लाइव टेस्ट और क्विजेस यहाँ पे भी हैं। इवन मैं जरा अपने लिए पानी लेते आऊँ बच्चे, थोड़ा सा गले में प्रॉब्लम हो रही है मेरे, ठीक है, जस्ट वन मिनट।
एक्चुअली कफ एंड कोल्ड की वजह से थोड़ा सी प्रॉब्लम चल रही है, तो सर तबीयत ख़राब के इश्यूज़ हैं, ठीक है। चलो कोई बात नहीं, लेकिन बट <clears throat> इससे हम लोग का पढ़ाई डिस्टर्ब नहीं होगा। हम सब कुछ उसी लेवल पे करेंगे जिस लेवल पे हम लोग कर रहे थे, ठीक है। देखो यहाँ पे आपको मिल रहा है पर्सनल कोच, साथ ही साथ आपको मिल रहा है स्टडी प्लानर, फिर एक्सपर्ट गाइडलाइंस भी आपको मिल रही हैं, टेस्ट एनालिसिस भी आपकी इन डेप्थ हो रही है, ठीक है। आइकॉनिक Subscription को बच्चे सेलेक्ट करो और ये बहुत ही बढ़िया रहेगा आपके लिए, ठीक है। मान लो कि आपने आइकॉनिक Subscription सेलेक्ट कर लिया, ठीक है, और इसको कौन-कौन सेलेक्ट कर सकता है मैं एक बार आपको बता देता हूँ। देखो जो भी फर्स्ट टाइम तैयारी कर रहा है, ठीक है, फर्स्ट टाइम ड्रॉपर है या इलेवेंथ क्लास में है या ट्वेल्थ क्लास में है, उसके लिए आइकॉनिक जो है वो मस्ट है, ठीक है। बाकी जो रिपीटर्स हैं वो भी ले सकते हैं, उनके लिए बेनिफिट ही रहेगा अगर लेते हैं आइकॉनिक तो, ठीक है, उनके लिए बहुत ही ज़्यादा बेनिफिट रहेगा क्योंकि एक पर्सनल कोच मिल रहा है आपको। लेकिन ये मस्ट किसके किसके लिए है? पहला तो जो फर्स्ट टाइम ड्रॉपर है, जो फर्स्ट टाइम ड्रॉपर है, ठीक है। दूसरा जो ट्वेल्थ क्लास में है, और तीसरा जो आपका इलेवेंथ क्लास में है, ठीक है। जो देखो फर्स्ट टाइम ड्रॉपर है, अभी सिक्स मंथ बाद ही एग्जाम होने वाला है, तो आपको सिक्स मंथ वाला ही लेना चाहिए, ठीक है। तो ये फर्स्ट टाइम जो ड्रॉपर है वो ले ले, ठीक है। और ट्वेल्व मंथ्स वाला जो प्लान है बच्चे, जो अब बच्चे ट्वेल्थ क्लास में हैं वो कोई भी, देखो जो बच्चे ट्वेल्थ क्लास में हैं या फिर जिन बच्चों का नंबर जो है चार सौ से नीचे आया है इस बार नीट एग्ज़ाम में, ठीक है, चार सौ से नीचे आया है इस बार नीट एग्ज़ाम में, उनके लिए ट्वेल्व मंथ्स वाला मस्ट है लेना, ठीक है। अगर आप फाइव हंड्रेड प्लस हैं, अगर आप फाइव हंड्रेड प्लस है नंबर आपका, तब आप सिक्स मंथ वाला ले लो, अदरवाइज आपको, ठीक है, ये फाइव हंड्रेड ही रख लो, फाइव हंड्रेड के अगर नीचे, ठीक है, फाइव हंड्रेड के अगर नीचे है आपका तो आपको ट्वेल्व मंथ्स वाला लेना ही चाहिए, क्लियर है। और ट्वेंटी फोर मंथ्स वाला जो बच्चे इलेवेंथ क्लास में हैं वो ट्वेंटी फोर मंथ्स वाला ले लें, ठीक है। अब देखो यहाँ पे मेरा कोड दिया हुआ है M D hundred. M D hundred code क्या करोगे आप, इस, इस कोड को क्या करना है आपको, मैं आपको बताता हूँ। आप मान लो कि आप जब आइकॉनिक Subscription लेने गए, ठीक है, वहाँ पे आपसे रेफरल कोड पूछता है कि हैव ए रेफरल कोड, तो आप उसमें क्लिक करोगे हैव ए रेफरल कोड पे, ठीक है। जब हैव ए रेफरल कोड पे क्लिक करोगे तो आपसे आपको वहाँ पे कोड फिल करना होता है, ठीक है। वो कोड आपने मान लो कि फिल कर दिया एम डी हंड्रेड, इसी तरह से कोड फिल करोगे आप एम डी हंड्रेड, ठीक है। आपने एम डी हंड्रेड कोड यहाँ पे फिल कर दिया, आपको सीधे टेन परसेंट का ऑफ मिल जाएगा, डिस्काउंट मिल जाएगा। टेन परसेंट का डिस्काउंट जैसे ही मिला बच्चे तो आपका ये प्राइस आ जाएगा, क्लियर है।
जो रियल प्राइस था उससे घट करके आपका ये प्राइस आ जाएगा जो इस समय आपको स्क्रीन पे दिख रहा है, ठीक है। Thirty four thousand two hundred rupees आ जाएगा आपका, fifty eight thousand five hundred rupees आ जाएगा, नाइन्टी थाउजेंड रुपीज़ आ जाएगा, ठीक है। ये सारे प्राइसेस आ जाएंगे आपके, ठीक है बच्चे। और ये देखो, ये है आपका प्लस Subscription. प्लस Subscription में क्या होगा, प्लस Subscription में बच्चे, जो बच्चे ड्रॉपर हैं, ठीक है, कई साल से तैयारी कर रहे हैं, जो या फिर फाइनेंशियली कमज़ोर हैं, ठीक है, उन बच्चों को क्या करना है, आप प्लस Subscription ले लो। प्लस Subscription आपके लिए सबसे बेस्ट रहेगा, ठीक है। लेकिन आपको अगर आप आइकॉनिक पे जाते हो तो मैं सच बोल रहा हूँ, आइकॉनिक से बेटर आपको नहीं मिल पाएगा, ठीक है। आइकॉनिक मतलब हो गया आपको एक पर्सनल कोच मिलना, पर्सनल कोच ट्रेनिंग देगा आपको, ठीक है, और उसके थ्रू होने के चांसेस बहुत ही ज़्यादा हैं, ठीक है। प्लस भी बहुत ही बढ़िया है, सेम सिमिलैरिटी है, ठीक है, दोनों में ही सेम सिमिलैरिटी है, कोई भी अंतर नहीं किया गया है, लेकिन कुछ चीज़ों का अंतर है, ठीक है। जैसे इन डेप्थ टेस्ट एनालिसिस हो गया, आइकॉनिक में प्रेजेंट है, प्लस में नहीं है। स्टडी प्लानर हो गया, आइकॉनिक में प्रेजेंट है, प्लस में नहीं है, ठीक है। पर्सनल कोच हो गया आपका, आइकॉनिक में प्रेजेंट है, प्लस में नहीं है। तो ये सारे बेनिफिट्स जो हैं वो आइकॉनिक में अलग से आपको मिल रहे हैं, ठीक है। तो दोनों ही अच्छे हैं बच्चे। ये देखो यहाँ पे भी मेरा रेफरल कोड दिया है। ये जो रेफरल कोड है बच्चे, समझ लो ये जादुई रेफरल कोड है, ठीक है। सोते जागते हंसते खेलते गाते कूदते आपको बस एक ही कोड याद रखना है, MD100। कौन सा कोड बच्चे? MD100। किसी से भी मिलो बोल दो MD100, ठीक है। MD100 मतलब क्या हो जाता है, Mayur Dubey 100% वर्क करेगा और सीधे 10% का आपको डिस्काउंट मिल जाएगा, ठीक है। आपने MD100 code मेरा लगाया, आपको 10% का डिस्काउंट मिल गया। जब 10% का डिस्काउंट मिल गया उसके बाद फिर आपको ये प्राइस लिखी गई है, क्लियर है। उसके बाद ये प्राइस लिखी गई है। अब देखो यहाँ पे ये है वन मंथ का, वन मंथ का जो Subscription है 6300 है। जो थ्री मंथ्स का Subscription प्लान है बच्चे वो 15,750 का है। जो सिक्स मंथ का प्लान है बच्चे वो 25,200 का है। जो ट्वेल्व मंथ्स का प्लान है वो है आपका 34,650 का। और जो 24 मंथ्स का प्लान है बच्चे वो 50,400 रुपीज़ का है, ठीक है। तो आप इन सभी को ले सकते हो, अवेल कर सकते हो, आपके लिए ये सबसे बेटर रहेगा, ठीक है। मैं एक बार चेक कर लेता हूँ क्या वीडियो सही चल रही है, ठीक है। चेक करना भी ज़रूरी होता है, कई बार नेटवर्क के इश्यूज हो जाते हैं। यस, वीडियो सही चल रही है, बहुत अच्छी बात है। वीडियो मेरी आज बहुत ही बढ़िया चल रही है, आप लोगों को सब कुछ समझ में आ रहा है जो भी मैं बता रहा हूँ, ठीक है।
तो मैंने आइकॉनिक और प्लस में डिफरेंस बता दिया है आपको, यहाँ पे मैंने प्राइसेस भी बता दिए हैं, ठीक है। ये हमारे top educators हैं, आप इनसे भी पढ़ सकते हो, ठीक है। ये भी हमारे top educators हैं बच्चे, ये भी हमारे top educators हैं। बट मुझे शुरू करना है, आपको थोड़ा सा मुझे ब्रीफ करना है कॉम्बैट के बारे में, ठीक है। तो कॉम्बैट के बारे में भी मैं बता देता हूँ आप लोगों को, ठीक है। Unacademy कॉम्बैट के बारे में मैं बता देता हूँ एक बारी। इसके बाद हम लोग cell cycle का पार्ट शुरू करेंगे। क्लियर है बच्चे? इसके बाद फिर हम लोग cell cycle का पार्ट शुरू करेंगे। एक मिनट बच्चों, मैंने वो स्लाइड लगाई थी, दिख नहीं रहा है मुझे, कोई नहीं, मैं बस एक मिनट में वो स्लाइड पुट कर देता हूँ, ठीक है। वो स्लाइड ऑलरेडी डाउनलोडेड है मेरे पास, बस पुट करना है। तो एक मिनट दीजिए, मैंने कर दी थी, दिख नहीं रहा था मुझे। यस, मिल गया, ठीक है, बहुत अच्छी बात। हाँ बच्चों, ये मैं आप लोगों से कह रहा था, ठीक है। ये देखो Unacademy पे आपको ये कॉम्बैट के बारे में मैंने बताया था, ठीक है, ये कॉम्बैट के बारे में मैंने बताया था। कॉम्बैट में क्या है, ठीक है, ये जो Unacademy कॉम्बैट है इसमें क्या है, इसमें बच्चे बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ मैं आपको बताने जा रहा हूँ, ध्यान से सुनना, सारे बच्चे ध्यान से सुनेंगे। हाँ, ये देखो Unacademy जो कॉम्बैट है, ठीक है, मैं जो भी चीज़ कर रहा हूँ NEET Pro पे कर रहा हूँ, ठीक है, ठीक है, NEET Pro पे कर रहा हूँ, जो कि Unacademy का नंबर वन चैनल है। ये ध्यान रखना आप सभी लोग, ये ध्यान रखना, क्लियर है? यस। अब देखो ये जो Unacademy कॉम्बैट है, ठीक है, इसमें आपके क्वेश्चंस होंगे और जो क्वेश्चंस डिजाइन होंगे, ये आपके लेवल क्या होगा क्वेश्चन का, ये समझ लो टॉप ग्रेड के क्वेश्चंस होंगे, ठीक है, बेस्ट क्वेश्चन होंगे जो कि आपका बहुत ही हेल्पफुल होने वाले हैं नीट एग्जाम के लिए। समझ लो कि कुछ ना कुछ क्वेश्चन जो होगा सीधे उठ करके नीट एग्जाम में आ जाएगा, ठीक है, क्योंकि ये जो क्वेश्चंस हैं ये जनरल क्वेश्चंस हैं जो कि बहुत ही ज़्यादा पूछे जाते हैं एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। अब हमारे जो बहुत सारे एक्सपीरियंस प्रोफेसर्स हैं, ठीक है, Unacademy में, जो, अ, उनको एनालिसिस करने का बहुत ही तजुर्बा है, तो वो एनालाइज कर लेंगे कि कौन सा क्वेश्चन आ सकता है और कौन सा क्वेश्चन नहीं आ सकता है एग्जाम में, नीट एग्जाम में। क्लियर है?
तो ये देखो, ये जो डिज़ाइन कर रहे हैं क्वेश्चन वो आपके बेस्ट एजुकेटर्स डिज़ाइन कर रहे हैं। ये जो एजुकेटर्स हैं ये कोटा के हैं, दिल्ली के हैं, ठीक है, और भी पूरे इंडिया से जो बेस्ट एजुकेटर्स हैं उन उनसे बात किया जाता है और वो डिज़ाइन करते हैं। क्लियर है? तो ये बेस्ट क्वेश्चंस है। तो India largest fortnightly competition for NEET UG, ठीक है, क्लियर है। तो ये कॉम्बैट कैसे आप ज्वाइन करोगे, आपको क्या करना है बच्चे, Unacademy Learning App सबसे पहले डाउनलोड करना है। क्या करना है, Unacademy का लर्निंग ऐप, कौन सा ऐप, लर्निंग ऐप, इसको क्या करोगे आप, डाउनलोड करोगे, then install करोगे। उसमें आपको रजिस्टर करना है अपने आप को। रजिस्टर करने के बाद बच्चे आपको सेलेक्ट करना है NEET UG कैटेगरी, ठीक है, NEET यूजी कैटेगरी सेलेक्ट करोगे। NEET यूजी कैटेगरी सेलेक्ट करने के बाद आपको नीचे की तरफ दिखेगा टेस्ट ऑप्शन, ठीक है, इस तरह से आपको फिर यहाँ पे नीचे की तरफ दिखेगा टेस्ट ऑप्शन। टेस्ट ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है। जैसे क्लिक किया आपको ये कॉम्बैट करके दिख जाएगा, ठीक है, कॉम्बैट करके आपको दिख जाएगा। इस कॉम्बैट पे, इस कॉम्बैट बच्चे जैसे ही आप क्लिक करोगे तो आपका एक और विंडो खुल जाएगा, ठीक है, उसमें आप जाके ज्वाइन कर सकते हो, ठीक है। मैंने आपको पूरा प्रोसेस बता दिया है, मैं एक बार मैं फिर से बोल देता हूँ। Unacademy Learning App पे जाना है आपको, इसे डाउनलोड करना है, इंस्टॉल करना है, रजिस्टर करना है, ठीक है। इसमें NEET यूजी कैटेगरी सेलेक्ट करना है, ठीक है, और उसके बाद फिर आपको यहाँ पे चूज करना है टेस्ट ऑप्शन। उसके बाद फिर आपको कॉम्बैट पे क्लिक करना है। क्लियर है बच्चे? चलो बहुत अच्छी बात है। हाँ, और मैं ये कह रहा था बच्चे, जैसे कि आपको फिर जब आप, जब आपने कॉम्बैट पे क्लिक कर दिया और आपने कैटेगरी चूज कर लिया, अगर आप इलेवेंथ क्लास में हो तो इलेवेंथ क्लास के क्विज होगा उसमें पार्टिसिपेट कर लेना, अगर ट्वेल्थ क्लास में है ट्वेल्थ क्लास के क्विज में पार्टिसिपेट करना, और जो फर्स्ट टाइम ड्रॉपर हैं वो भी पार्टिसिपेट कर सकते हैं, उनका थर्टीन क्लास के, ठीक है, जो ड्रॉपर्स हैं उनका थर्टीन क्लास में कर दिया गया है, उसमें आप ज्वाइन कर सकते हो, ठीक है बच्चे। हाँ, तो ये देखो यहाँ पे क्या दिया हुआ है, क्वेश्चन नंबर वन, ठीक है। इस तरह से फिर आपका क्वेश्चन नंबर वन आ जाएगा, उसमें फिर क्वेश्चन नंबर टू, जैसे क्विजेज चलते रहते हैं ना, वैसे ये भी आपका एक तरह का क्विज है, क्लियर है। लेकिन ये जो लेवल्स है क्वेश्चंस के, ये टॉप ग्रेड के क्वेश्चंस, ये एक तरह का आपका मेमोरी बूस्टर है। क्या है? मेमोरी बूस्टर है, ठीक है। अब देखो यहाँ पे देखो ए बी सी और डी, ठीक है, चार ऑप्शन दिए हुए हैं। इन चारों ऑप्शंस में से कोई एक को आपको टिक करना है, क्लियर है।
तो challenging questions curated by best Unacademy educators, question guaranteed to keep the test engaging, challenging and fun, ठीक है। ये गारंटीड बोला जा रहा है, ये ध्यान रखो, ठीक है। यानी कि ये जो क्वेश्चंस होंगे टॉप ग्रेड के क्वेश्चंस हैं और आपको बहुत ही चैलेंजिंग क्वेश्चन लगेंगे ये, ठीक है। और आपको ऐसा इंगेज कर देंगे कि आपको मजा आने लगेगा, जैसे लगेगा कि गेम चल रहा है, ठीक है। इतना बढ़िया रहेगा क्वेश्चंस का लेवल। देखो जैसे ये, ये क्या है, ये क्या शो हो, हो रहा है यहाँ पे, ये, ये शो कर रहा है कि यानी कि 50 के, यानी कि 50,000 लोग लाइव इसको ज्वाइन कर चुके हैं, ठीक है, और भी जाएं और भी इसको ज्वाइन कर रहे हैं, ठीक है। और किसके क्लास का है ये, 11 कॉन्टेस्ट। क्लियर है बच्चे। अब देखो ये super fast and fun with real time rankings, see how your rank against others with a live leader board after every question. ये देखो ये सबसे अच्छी चीज है कि हर क्वेश्चन के बाद, हर क्वेश्चन के बाद आपको लीडर बोर्ड शो होगा, ठीक है। यानी कि आपका रैंक किस पे है, आप 124वें रैंक पर हो, आप 8वें रैंक पर हो, या फिर आप फर्स्ट रैंक पर हो, या फिर आप 1000वें रैंक पर हो, या फिर आप 1.5 लाख रैंक पर हो, ठीक है। ये आपका पूरा बताया जाएगा, या फिर आप इक्यावन, इक्यावन हजारवें रैंक पर हो, ठीक है। तो यानी कि ये क्या हो रहा है, बहुत ही ब्रॉड लेवल पे किया जा रहा है इसे, ठीक है। इसमें स्टूडेंट्स क्या होंगे, बहुत ही ज़्यादा होंगे, ठीक है, स्टूडेंट्स बहुत ही ज़्यादा होंगे। अभी देख लो 3 लाख से ऊपर क्या है, सिर्फ आपके डाउनलोडेड कर चुके हैं Unacademy Learning App को, ठीक है। लेकिन ये जो 3 लाख से ऊपर डाउनलोड कर चुके हैं, ठीक है, यानी कि जो स्टूडेंट्स हैं, अगर मान लो कि 3 लाख स्टूडेंट्स हैं, तो इसमें आपको अपनी रैंक पता चलेगी। और इसमें अगर आपने, आपने अपनी रैंक निकाल ली ना, तो उससे आपकी एक्यूरेसी बढ़ेगी। क्या बढ़ेगी? एक्यूरेसी बढ़ेगी। क्लियर है? तो accuracy is most important task. Clear है? मोस्ट इंपॉर्टेंट है आपके लिए accuracy exam point of view से। क्लियर है? तो एक्यूरेसी बढ़ेगी तो आपका उतना ही ज़्यादा नीट एग्जाम में होने के चांसेस बढ़ जाएंगे। क्लियर है? चलो अब देखो ये क्या है बच्चे, यहाँ पे देखो एक राहुल नाम का व्यक्ति है, एक राहुल है, ठीक है, राहुल बच्चा है, ठीक है। You perform better than 90% learners, 90% learners से बढ़िया परफॉर्म किया है राहुल ने, ठीक है। और इसका रैंक क्या आया है यहाँ पे, रैंक देखो 124 आया है रैंक, ठीक है। इसकी रेटिंग क्या है, इसकी रेटिंग है 1280। स्कोर कितना किया, 80 स्कोर किया इसने। क्लियर है?
और एक्यूरेसी लेवल कितना है, एक्यूरेसी लेवल 45% दिया है, ठीक है। तो एक्यूरेसी लेवल भी आपका बहुत ही मैटर करता है, जैसा ही आपका रैंक मैटर। रैंक आपका जितना कम आएगा, मान लो कि फर्स्ट रैंक, सेकंड रैंक या थर्ड रैंक आता है, तो समझ लो ये आपके लिए समझ लो कि घी में हाथ डालने के बराबर हो गया, ठीक है। आपने घी में सीधे हाथ डाल दिया, यानी कि आपको एप्पल का एयर, एप्पल का जो है लैपटॉप मिल जाएगा, ठीक है, फर्स्ट रैंक को। सेकंड रैंक को एप्पल का मिनी जो पॉम टॉप आता है, क्या बोलते हैं उसे, ठीक है, अभी मैं आगे दिखाऊंगा, ठीक है, आईपैड, मिनी आईपैड मिल जाएगा आपको, ठीक है। और जो थर्ड पे हैं उनको एयरपॉड्स मिल जाएंगे एप्पल, ठीक है। अब बताओ कि हम पढ़ाई करते हैं, ठीक है, जब हम लोग पढ़ाई कर रहे थे तो भाई 22 साल 23 साल, ठीक है, और ऐसा कोई भी एकेडमी नहीं था जो कि हम लोगों को कुछ प्रोवाइड करे पढ़ाई पे, ठीक है। लेकिन आज के डेट में देखो, आप पढ़ाई तो कर ही रहे हो, वो भी फ्री ऑफ कॉस्ट यहाँ से, ठीक है। अगर Subscription ले लोगे तो ये पढ़ाई क्या हो जाएगी, एक लेवल की हो जाएगी आपकी, यानी कि होने के चांसेस आपके 100% के करीब आ गए, ठीक है। तो आप पढ़ाई तो कर ही रहे हो, लेकिन क्या हो रहा है कि आपका साथ ही साथ यहाँ पे आपको बहुत कुछ मिल भी रहा है, ठीक है। आपको गिफ्ट्स मिल रहे हैं, आपको गिफ्ट्स मिल रहे हैं, अवार्ड्स मिल रहे हैं, ठीक है, Unacademy की तरफ से, जितना बढ़िया रैंक आ रहा है, ठीक है। फर्स्ट सेकंड थर्ड रैंक को तो मिलेगा ही, लेकिन जो 100 रैंक के अंदर है उनको भी मिलेगा ये, उनको भी गिफ्ट्स मिलेंगे, अवार्ड्स मिलेंगे, ठीक है। सोचो ये कितनी अच्छी बात है कि पढ़ाई करते करते आप अचीवमेंट के करते करते, पढ़ाई करते करते आप अवार्ड्स पा रहे हो। तो ये अपॉर्चुनिटी तो छोड़ना ही नहीं चाहिए किसी को भी, क्लियर है। अब देखो आपको अब क्या कर रहा, क्या हो रहा है यहाँ पे, हम्म, अब बता दिया गया आपको कि ए, आपने इतना काम कर लिया, क्लियर है, आपका रैंक आ गया, ठीक है। अब मान लो कि आपने एक क्वेश्चन क्या किया, गलत कर दिया, ठीक है, आपने ए, ए ऑप्शन टिक कर दिया जबकि आपका बी ऑप्शन सही था, ठीक है। तो हर क्वेश्चन का यहाँ पे जब आपके क्वेश्चंस हो जाएंगे सारे, उसके बाद फिर यहाँ पे डिटेल्ड एनालिसिस भी हो रहा है, यानी कि हर क्वेश्चन के आंसर्स को सॉल्व किया जा रहा है, उसका एक वीडियो आपको मिलेगा जिसमें आंसर्स बताए जाएंगे क्लियरली, ठीक है। तो ये जो होगा वो इन डेप्थ स्टडी होगा, ठीक है, यानी कि आपको फिर इन डेप्थ वीडियो सॉल्यूशंस मिलेगा for the question right after the context, contest, ठीक है। कॉन्टेस्ट के बाद ही आपको सारे सॉल्यूशंस मिल जाएंगे जो भी क्वेश्चंस हुए हैं, ठीक है।
इसके बाद ये देखो यहाँ पे क्या है बच्चे, कंप्लीट क्रैक कॉन्कर, ठीक है, यानी कि आप क्या कर रहे हो यहाँ पे, मान लो कि आपका जो परफॉर्मेंस है वो इसमें डिसाइड करना है। देखो participate in contest and level up, आप इस तरह से आपका लेवल क्या होगा, अप जा रहा है, ठीक है। आपके ट्वेल्व हंड्रेड से हैं तो आप बिगनर हो, सिक्सटीन हंड्रेड पे आ गए तो आप नोवाइस, और एटीन हंड्रेड पे आ गए तो आप एक्सपर्ट हो, ट्वेंटी फोर हंड्रेड पे आ गए तो आप मास्टर हो, ट्वेंटी सेवन हंड्रेड पे आ गए तो आप लेजेंड हो, ठीक है। तो आपको देखो इसको क्या मिला है, ये राहुल जो था इसको क्या मिला है, इसको मिल गया है आपका मास्टर, ठीक है। लास्ट थर्टी डेज में प्लस फोर्टी फाइव, क्लियर है। और हाईएस्ट रेटिंग क्या है, फोर्टीन फिफ्टी सिक्स, क्लियर इतना। अगर बच्चे हम लोग स्कोर की बात करें, ठीक है, अगर हम लोग यहाँ पर स्कोर की बात करते हैं, ठीक है, NEET Pro, ठीक है, इसको याद रखना हमेशा, NEET Pro, क्लियर है। हाँ, अगर हम लोग यहाँ पे स्कोर की बात करें बच्चे, तो अपना ये देखो यहाँ पे जो स्पीड है और एक्यूरेसी है वो बहुत ही बढ़िया हो रहा है, ठीक है। लीडर बोर्ड आपको बताया जाएगा, हर क्वेश्चन के बाद आपको लीडर बोर्ड बताया जा रहा है, उसमें आपका रैंक क्या आ रहा है, ये सारी चीजें आपको बताई जा रही हैं। रेटिंग पॉइंट ऑफ व्यू से अगर देखा जाए तो आपका रेटिंग क्या है ये भी बताया जा रहा है, ठीक है। हाईएस्ट रेटिंग 1456 क्लियर है। तो ओवरऑल रेटिंग भी बताई जाएगी आपकी, ठीक है, कैसे आपको इम्प्रूव करना है। अवार्ड्स की बात करें बच्चे तो कई तरह के अवार्ड्स हैं, ठीक है, यानी कि आप जितना पढ़ोगे उतना ही आपको अवार्ड मिलेगा, उतना ही अर्न करोगे, क्लियर है। यहाँ पे पढ़ने पे अर्न करना है, ये तो सबसे अच्छी बात है। अब देखो यहाँ पे क्या है बच्चे, compete with the best and win amazing prizes, ठीक है, यहाँ पे कम्पीट करना है आपको बेस्ट के साथ और जीतना है अमेजिंग प्राइजेस को। जैसे कि मान लो कि आपका फर्स्ट रैंक आ गया, ठीक है, तो आपको मिल गया भाई एप्पल मैकबुक एयर। आपका बच्चे सेकंड रैंक आ गया तो आपको मिल गया एप्पल आईपैड मिनी, और आपका अगर थर्ड रैंक आ गया तो आपको मिल जाएगा एप्पल एयरपॉड्स, ठीक है। ये तो सारे स्टूडेंट्स का सपना होता है कि वो स्टूडेंट टाइम में इन चीज़ों को यूज़ करें। सारे स्टूडेंट्स का सपना होता है कि एप्पल का मैकबुक ले लें, एप्पल का एयरपॉड ले लें, एप्पल का आईपैड मिनी ले लें, ठीक है, ये सारे स्टूडेंट्स का सपना होता है, ठीक है। और आपका ये सपना यहाँ पे पूरा हो रहा है, और वो भी पढ़ के, क्लियर है। और देखो यहाँ पे क्या है, ये आपको वन थाउजेंड का अमेजन वाउचर भी मिल रहा है, ठीक है, वन थाउजेंड रुपीज़ का, जो कि टॉप हंड्रेड रैंकर्स है ना, जो टॉप हंड्रेड रैंकर्स हैं उनको वन थाउजेंड का अमेजन वाउचर भी मिल रहा है यहाँ पे एक्स्ट्रा में, वन थाउजेंड का अमेजन वाउचर, क्लियर है।
अब देखो फर्स्ट कॉन्टेस्ट की अगर बात करें बच्चे हम लोग, अगर हम लोग बात करें फर्स्ट कॉन्टेस्ट की, तो for NEET UG on November 29, ठीक है, for, uh, first contest for the NEET UG on November 29 2020, time है आपका 11 ए एम, ठीक है। फॉर क्लास 11 अगर देखा जाए, अगर क्लास 11 के लिए देखा जाए तो आपका देखो, देखो तीनों क्लास के लिए है, जो 11 क्लास में बच्चे हैं वो भी दे सकते हैं, ठीक है। 11 बजे से आपके लिए भी शुरू होगा, और आप जो क्लास 12 में हैं उनका भी 11 बजे से शुरू होगा, और जो क्लास 13 में है यानी कि जो ड्रॉपर्स हैं, ठीक है, जो ड्रॉपर्स हैं उनका भी आपका 11 ए एम से शुरू होगा। क्लियर है? और ये कब हो रहा है एग्ज़ाम? ये हो रहा है बच्चे, ये जो क्विज होगा हर संडे को होगा, और इस बार 29 से स्टार्ट हो रहा है, ठीक है। 29 नवंबर से ये स्टार्ट हो रहा है और हर संडे को ये होगा, ये ध्यान रखना। क्लियर है? तो 29 नवंबर सुबह 11 बजे आप सभी को तैयार रहना है, ये आप लोग ध्यान में रख लो। क्लियर है? अब देखो यहाँ पे जो 11 ए एम है, 11 ए एम से 11:45 ए एम, ये 45 मिनट का आपका रहेगा ड्यूरेशन, ठीक है। इसमें आपके जूलॉजी, बॉटनी, फिजिक्स, केमिस्ट्री चारों सब्जेक्ट से क्वेश्चंस रहेंगे, और साथ ही साथ इसमें 4 राउंड होगा ऑफ 7 क्वेश्चंस ईच, 4 राउंड्स 7 क्वेश्चंस ईच, ठीक है। 4 राउंड्स होंगे तो सेवन फोर जा ट्वेंटी एट, टोटल क्वेश्चन कितने हो गए, 28 क्वेश्चंस हो गए, ठीक है। अगर निगेटिव स्कोरिंग की बात करें बच्चे तो इनकरेक्ट आंसर आपको मिलने पे, इनकरेक्ट आंसर देने पे क्या हो जाएगा, निगेटिव स्कोर मिल जाएगा। क्लियर है? तो ये तो निगेटिव स्कोर हर जगह होता है, नीट एग्जाम में भी आपको मिलेगा। अगर क्लास 12 की बात करें तो इसमें भी देखो यहाँ पे भी वही चीज़ें हैं, जूलॉजी, बॉटनी, फिजिक्स, केमिस्ट्री आपको मिल ही रहा है। 4 rounds of 7 questions each, negative score for incorrect answer. Clear है? अगर क्लास 13 यानी कि ड्रॉपर्स की बात करें तो आपका इसमें भी वही है टाइमिंग, यही जूलॉजी, बॉटनी, फिजिक्स, केमिस्ट्री है इसमें भी, और 4 राउंड्स ऑफ 7, अ, क्वेश्चंस ईच यानी कि 28 क्वेश्चन यहाँ पे भी हैं, 28 क्वेश्चन यहाँ पे भी हैं और यहाँ पे भी। क्लियर है? Negative score for incorrect answer is this, ठीक है। अब देखो इसमें क्या करना है आपको, मान लो कि आप क्लास 11th में हो, क्लास 11th में हो, आपने इस पर क्लिक किया और इसे इस पर क्या गए, आप इनरोल हो गए। क्लियर है? आप इसमें इनरोल हो गए। अगर आप क्लास 12 में हो तो आप इसमें इनरोल हो जाओ क्लास 12 में, फॉर क्लास 12। अगर आप क्लास 13 में हो यानी कि आप ड्रॉपर हो, ठीक है, तो आप इनरोल इसमें हो जाओ। क्लियर है बच्चे? देखो कॉन्टेस्ट का जो फॉर्मेट है, ठीक है, एक तो ये 60 मिनट्स का है, बता दिया गया है, ठीक है। 28 क्वेश्चन है टोटल आपके, 28 क्वेश्चन हैं, और सेपरेट कॉन्टेस्ट फॉर 11, 12 एंड 13। देखो सेपरेट ही था ना तीनों के लिए, लेकिन टाइम क्या है, सेम है, ठीक है, डेट भी सेम है, संडे को है, संडे को है 29 नवंबर, ठीक है। और टाइमिंग क्या है बच्चे, 11 ए एम, ठीक है, क्लियर है। और देखो इस संडे को तो 29 को हो रहा है, फिर अगला संडे भी होगा, इसके बाद, इसके बाद बच्चे नेक्स्ट संडे भी आपका इसी तरह से एग्जाम चलता रहेगा, ठीक है। अब देखो यहाँ पे चार सेक्शंस आपके दिए ही हुए थे, बॉटनी, जूलॉजी, फिजिक्स, केमिस्ट्री, ठीक है। और यहाँ पे देखो दिया हुआ है नीट स्कोरिंग, नीट स्कोरिंग, और यहाँ दिया हुआ है फोर्टी नाइटली कॉन्टेस्ट, ठीक है, फोर्टनाइटली कॉन्टेस्ट, ये अल्टरनेट संडेज, क्लियर है। हर संडे को आपका ये कॉन्टेक्स्ट होगा, क्लियर है। अब देखो यहाँ पे अगर हम लोग सिलेबस की बात करें, सिलेबस की बात करें बच्चे, तो आपका ये जो कॉन्टेस्ट 2 है, जूलॉजी की बात करें तो आपका digestion and absorption, process of digestion हो गया, ठीक है। बॉटनी की बात करें तो आपका लिविंग वर्ल्ड आ जाएगा, बायोलॉजिकल क्लासिफिकेशन आ जाएगा। अगर हम लोग फिजिक्स की बात करें तो काइनेमेटिक्स आ जाएगा, इसमें वन डी, टू डी और वेक्टर्स आ जाएंगे। अगर केमिस्ट्री की बात करें तो आपका इनऑर्गेनिक आ जाएगा, periodic table, part 1, basic concepts, atomic radius, ionization energy, ठीक है, ये सारी चीज़ें आपकी आ जाएंगी। अगर क्लास 12 की बात करें बच्चे तो आपका डाइजेशन और एब्जॉर्प्शन आ जाएगा, process of digestion, reproduction in organism आ जाएगा, इलेक्ट्रोस्टैटिक्स आ जाएगा, इनऑर्गेनिक कोऑर्डिनेशन कंपाउंड्स आ जाएंगे, part 1, basic concepts, I U P A C naming, Werner's theory, ये सारी चीज़ें आ जाएंगी, ठीक है। अगर हम लोग ड्रॉपर्स की बात करें, अगर हम लोग ड्रॉपर्स की बात करें तो इसमें आपका डाइजेशन और एब्जॉर्प्शन आ जाएगा, process of digestion, living world plus reproduction in organism आ जाएंगे, काइनेटिक थियरी ऑफ गैसेज आ जाएगा, थर्मोडायनेमिक्स आ जाएगा, ऑसिलेशन एंड वेव्स आ जाएगा, इनऑर्गेनिक पीरियोडिक टेबल्स आ जाएंगे। तो ये सारी चीज़ें आपकी ऑलरेडी इनबिल्ट है, ठीक है। अब देखो, Hare Krishna, enrol now in Unacademy combat, ठीक है, आपको इनरोल करना है इसमें। To participate in the Unacademy combat, sign in to the Unacademy learning app. सिर्फ आपको Unacademy Learning App पे साइन इन करना है और आपको यूज करना है कोड यहाँ पे, ठीक है, कौन सा, MD100, ठीक है, कौन सा कोड यूज करना है, MD100 code use करना है बच्चे आपको, ठीक है। और इसको यूज करके आप लोग इसे ज्वाइन कर सकते हो, ठीक है। टेस्ट, ये टेस्ट ऑप्शन में जाकर के क्लिक करना है, फिर इसे आप अपना जाकर क्विज में पार्टिसिपेट कर लो, क्लियर है, यानी कि आपने मेरे कोड के थ्रू ज्वाइन किया है, ठीक है बच्चे। चलो बहुत अच्छी बात है। तो मैंने आपको ये सारी चीज़ें अभी बता दी हैं, ठीक है, क्लियरली आपको सब कुछ बता दिया है मैंने Unacademy कॉम्बैट के बारे में। इसके बाद फिर मैं अब शुरू करने जा रहा हूँ बच्चे cell cycle के बारे में, ठीक है। मैं cell cycle शुरू कर देता हूँ।
हाँ, cell cycle में मैंने आपको इससे पहले बता दिया था इंट्रोडक्टरी पार्ट, ठीक है। एक बार मैं थोड़ा सा चेक कर लेता हूँ कि क्या ये रिकॉर्डिंग सही चल रही है। ठीक है, क्लास सही चल रही है मेरी। हाँ, अब ध्यान दो बच्चे ध्यान से, ठीक है। अब यहाँ पे ध्यान दीजिए, देखो cell cycle चैप्टर में मैंने आपको इंट्रोडक्टरी पार्ट बता दिया था, ठीक है, इंट्रोडक्शन बता दिया था, different phases of the cell cycle बता दिया था मैंने आपको, ठीक है। अगर 2015 की बात करें, देखो हम यहाँ पे जो एनालिसिस किए हैं, ये जो एनालिसिस हुआ है वो आपका यहाँ पे एनालिसिस जो हो रहा है बच्चे, यहाँ पे आपका हम एनालिसिस दिखा देते हैं cell चैप्टर से plus cell cycle, cell chapter plus cell cycle, ठीक है। हम पूरा एनालिसिस बता रहे हैं यहाँ पे, क्लियर है। अगर 2015 की बात करें तो आपका फोर क्वेश्चन आया हुआ है, 2016 की बात करें बच्चे तो आपका फाइव क्वेश्चन आया हुआ है, ठीक है। 2017 में फोर क्वेश्चन आया हुआ है, 2018 में फोर क्वेश्चन आया हुआ है, 2019 में फाइव क्वेश्चन आया हुआ है, 2020 में आपका सिक्स क्वेश्चन आया हुआ है। यानी क्वेश्चन आने के आपके 2021 में आपके टोटल चार से छः क्वेश्चन आने के चांसेस पूरे हैं, क्लियर है। तो आपको इस चीज़ के लिए प्रिपेयर होना पड़ेगा, प्रिपेरेशन बहुत ही ज़रूरी है, ठीक है। इससे पहले वाले session में जो फर्स्ट session था मेरा cell cycle पे, उस पर मैंने आपको इंट्रोडक्शन बता दिया था, cell cycle के डिफरेंट फेजेस बता दिए थे, ठीक है। आज मैं आप लोगों को, ठीक है, मैंने आपको दो दो फेजेस के बारे में बताया था यहाँ पे। एक था आपका इंटरफेज, ठीक है, और दूसरा क्या था बच्चे, एम फेज था। इन दोनों में मैंने आपको अंतर बता दिया था कि अंतर क्या है, ठीक है। आज जो हम शुरू करने जा रहे हैं बच्चे, वो हम शुरू करेंगे इंटरफेज से, क्लियर है इतना। आज हम लोग शुरू करेंगे इंटरफेज से, उसके बाद फिर हम लोग देखेंगे बच्चे एस फेज, उसके बाद फिर देखेंगे हम लोग जी टू फेज, ठीक है। चलो अब शुरू करते हैं अंताक्षरी लेके प्रभु का नाम।
जस्ट वन मिनट बच्चों, जस्ट वन मिनट, ये बस एक मिनट दो, ठीक है। लगातार बोलने से गले में मेरे प्रॉब्लम हो रही है, ये मुझे थोड़ा सा टॉनिक लेना पड़ेगा, यानी कि पानी, गर्म पानी, ठीक है। चलो अब शुरू करते हैं अंताक्षरी लेके प्रभु का नाम। समय बिताने से पहले करना होगा बहुत कुछ काम। सबसे पहले हम लोग बात करते हैं बच्चे इंटरफेज में जीवन फेज के बारे में। जीवन फेज, ठीक है, मैंने आपको एक चीज बताया था ना, एक, एक चीज बताया था ना, देखो पहले क्या होता है आपका जीवन, ठीक है, मैंने यहाँ पे एक साइकिल बनाया था, सबसे पहले बना दिया था मैंने जी वन, फिर एस, फिर आपका जी टू, ठीक है, ये बना दिया था ना मैंने, जी वन बना दिया था, एस बना दिया था, फिर आपका जी टू बना दिया था, फिर इसके बाद फिर आपका क्या आ गया था बच्चे, यहाँ पे, यहाँ पे आ गया था आपका पी मैट, ठीक है, प्रोफेज, मेटाफेज, एनाफेज और टीलोफेज, क्लियर है, ये पी मैट आ गया था आपका, प्रोफेज, मेटाफेज और एनाफेज और टीलोफेज, क्लियर है। इसको हमने क्या बोल दिया था, ये जो पार्ट है इसको हमने बोल दिया था आपका कैरियोकाइनेसिस। क्या बोल दिया था हम लोगों ने इसको, कैरियोकाइनेसिस, ठीक है। और इस पार्ट को हमने क्या बोल दिया था, साइटोकाइनेसिस, ठीक है, ये क्या हो गया था आपका साइटोकाइनेसिस। कैरियोकाइनेसिस और साइटोकाइनेसिस जो है ये दोनों मिलकर के बनाते हैं बच्चे एम फेज, ठीक है। ये दोनों मिलकर क्या बनाएंगे आपका, ये दोनों मिलकर बनाएंगे आपका एम फेज और माइटोटिक फेज, एम फेज और माइटोटिक फेज, क्लियर है इतना। और मैं एक बार कलर चेंज कर लेता हूँ। और ये जो है जी वन एस और जी टू, जी वन एस और जी टू जो है ये आपका बनाते हैं बच्चे, ठीक है, ये आपका बनाते हैं इंटरफेज। ये क्या बनाते हैं आपका इंटरफेज। क्लियर है इतना, क्लियर है इतना, आ रहा बात समझ में। अब देखो इंटरफेज जो है, ये जो इंटरफेज है, ठीक है, या फिर हम लोग इसको बोल सकते हैं जीवन फेज, ठीक है, इसको बच्चे हम लोग बोलते हैं गैप वन फेज भी, इसको हम लोग गैप वन फेज भी बोल सकते हैं, या फिर इसको बच्चे हम लोग बोल सकते हैं first, first growth phase, generation first growth phase, क्या बोल सकते हैं, फर्स्ट ग्रोथ फेज, ठीक है, पहला ग्रोथ फेज है ये। या फिर बच्चे हम लोग इसको बोल सकते हैं पोस्ट माइटोटिक फेज, क्या बोल सकते हैं, पोस्ट माइटोटिक फेज, ठीक है। पोस्ट माइटोटिक फेज क्यों बोल रहे हैं, क्योंकि ये देखो यहाँ पे ये क्या है, एम फेज है ना, यानी कि माइटोटिक फेज है। माइटोटिक फेज के बाद आपका क्या आ रहा है, इंटरफेज, या फिर इसको हम लोग बोल सकते हैं आई फेज, ठीक है। माइटोटिक फेज के बाद ही तो आपका जीवन आ रहा है, तो माइटोटिक फेज के बाद आपका जीवन आ रहा है, तो पोस्ट यानी कि मैं माइटोटिक फेज के बाद पोस्ट माइटोटिक फेज, ठीक है, कौन सा हो गया, जीवन फेज हो गया। क्लियर है इतना? या फिर हम लोग इसको क्या बोल सकते हैं बच्चे, pre synthetic phase, pre synthetic phase यानी कि, या फिर प्री एस फेज भी बोल सकते हैं, ठीक है। एस फेज क्या हो गया, सिंथेटिक फेज हो गया। अब यहाँ पे देखो ये क्या है, यहाँ पे एस फेज है, एस फेज से पहले आ रहा है, एस फेज से पहले आ रहा है तो प्री लगा दिया हमने, ठीक है, pre synthetic phase, pre S phase, clear है। हरे कृष्णा। अब देखो ये जो होता है ना बच्चे, ये जो होता है ये यहाँ पे इंक्रीज होता है, ये साइज में increase in cell size, increase in cell size, increase in size of nucleus, nucleus की साइज भी इंक्रीज होती है इसमें, increase in size of nucleus, ठीक है, increase in size of nucleus हो गया, यानी कि आपका cell साइज तो इंक्रीज कर ही रहा है, न्यूक्लियस का भी साइज इंक्रीज कर रहा है इसमें, क्लियर है। और ये लॉन्गेस्ट ड्यूरेशन होता है इसमें, ये क्या होता है, लॉन्गेस्ट ड्यूरेशन होता है, यानी कि eight to ten hours cell इसमें टाइम स्पेंड करता है। मैंने आपको पहले ही बताया था कि जीवन में जो होता है cell कितना होता है, eight to ten hours time spend करता है, क्लियर है। और इसमें एस पे सिक्स टू एट आवर्स, ठीक है, इसमें four to six hours, clear है। इतना क्लियर है ना बच्चे? मैंने ये आपको पहले ही बताया था, पहले वाले session में बताया था। टोटल आपका अप्रॉक्सीमेटली 95% जो है cell टाइम स्पेंड करता है इंटरफेज में, यानी कि 23 आवर्स जो है cell टाइम स्पेंड कर रहा है कहाँ पे, सिर्फ आपका इंटरफेज में। सिर्फ वन आवर यानी कि 5% जो है cell टाइम स्पेंड कर रहा है एम फेज में या फिर माइटोटिक फेज, ठीक है बच्चे। हरे कृष्णा। अब देखो लॉन्गेस्ट, तो इसको हम लोग बोलते हैं बच्चे लॉन्गेस्ट ड्यूरेशन, ठीक है, लॉन्गेस्ट ड्यूरेशन बोलते हैं। अब इसमें जो है during this phase, during this phase synthesis of, इस फेज में क्या होता है बच्चे, न्यूक्लियोटाइड्स का सिंथेसिस होता है, न्यूक्लियोटाइड्स का सिंथेसिस होता है, अमाइनो एसिड्स का सिंथेसिस होता है, एटीपी का सिंथेसिस होता है, ठीक है, आरएनए की सिंथेसिस होती है, आरएनएपी एंजाइम मिलता है, ठीक है, आरएनएपी एंजाइम बनता है इसमें, ठीक है, आरएनएपी एंजाइम, प्रोटीन की सिंथेसिस होती है इसमें, इसमें आपकी प्रोटीन की भी सिंथेसिस हो रही है, और साथ ही साथ बच्चे सिंथेसिस हो रहा है अमाइनो एसिड्स का, इसका synthesis of amino acid, synthesis of amino acid whether later utilized for the synthesis of histone protein and other phases, ठीक है। ये जो सिंथेसिस हो रहा है अमाइनो एसिड्स का, synthesis of amino acids of histone protein, of histone proteins, ठीक है, हिस्टोन प्रोटीन के अमाइनो एसिड की सिंथेसिस इसमें हो रही है, इसमें जीवन फेज में, लेकिन, लेकिन हिस्टोन प्रोटीन किसमें सिंथेसाइज होगा, इसमें नहीं सिंथेसाइज होगा हिस्टोन प्रोटीन, इसके बस अमाइनो एसिड सिंथेसाइज हो रहा है। क्लियर है इतना? तो इस चीज को ध्यान रखना। In G one phase cell has two option, ठीक है, जी वन फेज में बच्चे cell के पास दो ऑप्शन होता है, टू ऑप्शन, ठीक है, ध्यान से सुनना। यहाँ पे, यहाँ पे बहुत सारे बच्चे जो हैं वो कंफ्यूज होते हैं, तो यहाँ पे आप लोग थोड़ा ध्यान दीजिएगा, ध्यान से सुनिएगा। क्लियर है बच्चे? देखो जी वन फेज में बच्चे cell के पास दो ऑप्शन होता है, ये टू ऑप्शंस। पहला ऑप्शन ये है, या तो cell अपना कंटिन्यू करे cell cycle को, यानी कि जी वन से एस फेज में जाए, ठीक है, cell अपना कंटिन्यू करे cell cycle को, then cell enter into the S one से cell जा रहा है किसमें, एस फेज में, ठीक है। पहला ऑप्शन तो ये हो गया, ठीक है, फर्स्ट ऑप्शन ये हो गया आपका, यानी कि इसमें क्या हो गया, cell ने कमिट कर दिया फॉर कंप्लीटिंग cell डिवीजन, ठीक है, cell committed for for completing cell division, cell ने कमिट कर दिया cell डिवीजन कंप्लीट करने के लिए, ठीक है। और दूसरा ऑप्शन क्या है बच्चे, दूसरा ऑप्शन ये है, दूसरा ऑप्शन आपका ये है, if cell division, if cell division capacity is lost, अगर cell डिवीजन की कैपेसिटी लॉस्ट हो जाएगी, then cell changes, then cell changes itself, then cell changes itself into specific cells, into specific cells, ठीक है, which perform, which perform स्पेसिफिक फंक्शंस, जो कि परफॉर्म करेगा क्या, स्पेसिफिक फंक्शंस को। यानी कि जो सेल डिवीजन की कैपेसिटी है, ठीक है, वो क्या हो गई है, लॉस्ट हो चुकी है, ठीक है। Then cell changes itself to into specific cell, फिर cell ने अपने आप को एक स्पेसिफिक cell में चेंज कर लिया है, जो कि परफॉर्म करेगा क्या, स्पेसिफिक फंक्शन। ये ध्यान से सुनो मैं क्या कह रहा हूं। जीवन फेज में cell के पास दो ऑप्शन होता है। पहला ऑप्शन ये है कि जी वन से एस फेज में ट्रांजिशन हो जाए, ठीक है, यानी कि जो cell है उसने कमिट कर लिया है कि हम सेल डिवीजन तो भाई करेंगे ही करेंगे, ठीक है। दूसरा ऑप्शन ये है सेल डिवीजन की एबिलिटी जो है cell की वो लॉस्ट हो चुकी है, यानी कि cell जो है जी वन से एस फेज में जा ही नहीं पा रहा है, ठीक है। आ रहा ना बात समझ में, सेल डिवीजन की एबिलिटी लॉस्ट हो चुकी है। अब देखो जब सेल डिवीजन की एबिलिटी लॉस्ट हो जाती है, ठीक है, तो इसमें cell क्या करता है, एक स्पेसिफिक cell में कन्वर्ट हो जाता है। cell क्या होता है, एक स्पेसिफिक cell में कन्वर्ट हो जाता है, जो कि परफॉर्म करता है स्पेसिफिक फंक्शन। जैसे आपका एग्जांपल मान लो, एग्जांपल इसमें मान लो परमानेंट टिश्यू, ठीक है, जैसे क्या हो गया आपका एग्जांपल परमानेंट टिश्यू, ठीक है, मेरिस्टेमेटिक सेल्स होते हैं ना, उससे क्या बन गया आपका परमानेंट टिश्यू बन गया। यानी कि cell अपने आप को ऐसे cell में चेंज कर लिया है जिसके पास सेल डिवीजन की एबिलिटी लॉस्ट हो चुकी है। इसमें सेल डिवीजन की एबिलिटी लॉस्ट हो चुकी है, ठीक है, ठीक है, यानी कि जो cell है, ठीक है, cell जो है वो जी वन फेज से इंटर कर गया है किसमें, जी नॉट फेज, ठीक है, जो कि क्या है बच्चे एक तरह का क्विसेंट फेज है, जो कि क्या है बच्चे एक तरह का क्विसेंट फेज है। cell इंटर कर गया है जी वन फेज से किसमें, जी नॉट फेज में, यानी कि जो कि एक तरह का है क्विसेंट फेज, ठीक है। इसमें सेल डिवीजन की एबिलिटी खत्म हो चुकी है, सेल डिवीजन की जो एबिलिटी है cell की वो क्या हो गई है, लॉस्ट हो चुकी है, ठीक है। In G naught phase, G naught phase में बच्चे एक पॉइंट लिख लो, नोट कर लो, ठीक है, एक इंपॉर्टेंट पॉइंट नोट कर लो। जी नॉट फेज में, जी नॉट फेज में, ठीक है, cell not divided, cell जो होते हैं वो डिवाइड नहीं करते हैं, ठीक है। जी नॉट फेज में cell not divided but it is metabolically active, लेकिन ये क्या होते हैं, but it is मेटाबॉलिकली एक्टिव होते हैं, लेकिन इसमें क्या है, cell मेटाबॉलिकली एक्टिव है, ठीक है। क्लियर है इतना बा, इतना बात चीज समझ में आ रहा है बच्चे आपको। जी नॉट फेज में बच्चे exit from G one phase, G naught phase क्या है, एग्जिट है जी, ठीक है। जी नॉट फेज जो है, जी नॉट फेज जो है ये एग्जिट है, that is exit from G naught phase is exit from G one phase, ठीक है। जी नॉट फेज क्या है, एग्जिट है जी वन फेज में से। अब इसमें दो चीज़ें आ जाएंगी बच्चे, इसमें दो चीज़ें आ जाएंगी। पहला हो गया, देखो जी नॉट फेज में जब cell है इसके पास दो ऑप्शन होते हैं, ठीक है। ये जी नॉट फेज को हम लोग क्या बोलते हैं, एक तरह से एग्जिट। एनसीईआरटी में क्या दिया हुआ है, ठीक है, एनसीईआरटी में क्या दिया हुआ है, एनसीईआरटी में लाइन दी हुई है, ठीक है। उस लाइन को अच्छे से पढ़ना क्या दिया हुआ है, उसके बाद फिर मैं आपको बताऊंगा, क्योंकि एनटीए ने जो आंसर दे दिया था और एनसीईआरटी में जो आंसर था, एनसीईआरटी में जो था लिखा हुआ था, ठीक है, दोनों डिफरेंट थे। एनसीईआरटी में शायद सस्पेंडेड दे दिया था और एनटीए ने एग्जिट दे दिया था, ठीक है, तो दोनों में ही कंट्रोवर्सी हो गई थी। तो देखो जी नॉट फेज जो है ये क्या है आपका, टेम्पोररी है। जी नॉट फेज क्या है, टेम्पोररी है, ठीक है। लेकिन जो बी है ये क्या हो गया आपका, ये परमानेंट हो गया। बी क्या हो गया बच्चे आपका, परमानेंट हो गया, ठीक है। बी क्या हो गया आपका, परमानेंट हो गया, ठीक है। देखो जब आपका जो जीवन में cell है, ठीक है, वो क्या हो गया, उसमें सेल डिवीजन की एबिलिटी लॉस्ट हो चुकी है, वो जी नॉट में चला गया। तो इसमें cell के पास दो, दो ऑप्शन होते हैं, ठीक है। जी नॉट में cell के पास दो ऑप्शन होते हैं, या तो आपका टेम्पोररी बेसिस पे सेल डिवीजन एबिलिटी लॉस्ट हुई है, सेल डिवीजन की जो एबिलिटी है बच्चे, या तो वो टेम्पोररी बेस पे लॉस्ट हुई है, यानी कि फिर से वो रीगेन कर लेगा, ठीक है। अभी ये टेम्पोररी बेस पे लॉस्ट हुई है, ठीक है, टेम्पोररी बेस पे, ठीक है। लेकिन इसके पास एबिलिटी है कि वो रीगेन कर ले अपनी सेल डिवीजन की एबिलिटी, ठीक है। लेकिन परमानेंट में क्या है, सेल डिवीजन की एबिलिटी जो है, सेल डिवीजन की, सेल डिवीजन की जो एबिलिटी है वो टोटली लॉस्ट हो चुकी है, टोटली लॉस्ट, क्लियर है। अब देखो टेम्प्रोरी और परमानेंट में मैं आप लोगों को बता देता हूँ, एक मैं एग्जांपल दूंगा जिससे आपको पूरा समझ में आ जाएगा, ठीक है। अब देखो ध्यान से सुनना बच्चे, जो मैं आपको बताने जा रहा हूँ, यहाँ पे आपका ध्यान देना बहुत ही अति आवश्यक है, ये ध्यान रखना, यहाँ पे आपका ध्यान अति आवश्यक है। ये देखो यहाँ पे क्या आ गया आपका, मेरिस्टेमेटिक टिश्यू। क्या हो गया आपका यहाँ पे? मेरिस्टेमेटिक टिश्यू, ठीक है। मेरिस्टेमेटिक टिश्यू क्या करेगा? मेरिस्टेमेटिक टिश्यू बच्चे यहाँ पे डिफ्रेंशिएशन करेगा, किसमें? परमानेंट टिश्यू में। मेरिस्टेमेटिक टिश्यू डिफ्रेंशिएशन करेगा किसमें? परमानेंट टिश्यू में। यानी कि ये जो मेरिस्टेमेटिक टिश्यू था, ठीक है, मान लो कि ये आपका मेरिस्टेमेटिक टिश्यू था, ये आपका डिवाइड कर गया किसमें? परमानेंट में। प्रोसेस का नाम डिफ्रेंशिएशन, डिफ्रेंशिएशन, ठीक है। डिफ्रेंशिएट किया मेरिस्टेमेटिक टिश्यू और वो परमानेंट टिश्यू में चेंज हो गया। अब परमानेंट टिश्यू जो है इसके पास दो ऑप्शन है, या तो इसके पास टेम्प्रोरी बेस पे सेल डिवीजन की एबिलिटी लॉस्ट हो चुकी है, टेम्प्रोरी, ठीक है, या फिर आपका परमानेंटली सेल डिवीजन की एबिलिटी लॉस्ट हो चुकी है, ठीक है। सेल डिवीजन की एबिलिटी, सेल डिवीजन की एबिलिटी क्या हो चुकी है? लॉस्ट हो चुकी है, ठीक है। या तो टेम्पररी बेस पे लॉस हो चुकी है सेल डिवीजन की एबिलिटी, या फिर आपका परमानेंटली बेस पे सेल डिवीजन की एबिलिटी लॉस हो चुकी है, ठीक है। अगर मान लो इसने टेम्पररी बेस पे लॉस किया है सेल डिवीजन की एबिलिटी, ठीक है, तो ये फर्दर डिवीजन शो करेगा, ये फर्दर डिवीजन शो करेगा बच्चे, तो इसको हम लोग बोल देते हैं डी डिफ्रेंशिएशन। क्या बोल देंगे इसको हम लोग? डी डिफ्रेंशिएशन। यानी कि ये प्राइमरी मेरिस्टेमेटिक टिश्यू से, यानी कि प्राइमरी मेरिस्टम से ये चेंज हो चुका है किसमें? सेकेंडरी मेरिस्टम में, ठीक है, सेकेंडरी मेरिस्टम में चेंज हो चुका है। अब मेरिस्टेमेटिक टिश्यू के पास फिर से सेल डिवीजन की एबिलिटी है, इसके पास तो सेल डिवीजन की एबिलिटी रहेगी, ठीक है, इसके पास भी सेल डिवीजन की एबिलिटी रहेगी, ठीक है, क्लियर है इतना। अगर मान लो कि ये परमानेंटली बेस पे, ये तो देखो मैंने टेम्पररी बता दिया, ठीक है। अब क्या हुआ, मेरिस्टेमेटिक टिश्यू फिर से डिवाइड कर गया आपका सेकेंडरी परमानेंट टिश्यू में, सेकेंडरी परमानेंट टिश्यू में डिवाइड कर गया, और यहाँ पे मैंने क्या लिखा था, प्राइमरी परमानेंट टिश्यू, ठीक है, ये सेकेंडरी परमानेंट टिश्यू में डिवाइड किया। अब इसके पास बच्चे समझ लो कि परमानेंटली, परमानेंटली लॉस्ट हो चुकी है सेल डिवीजन की एबिलिटी, ठीक है। अगर परमानेंटली लॉस हो चुकी है सेल डिवीजन की एबिलिटी, तो ये क्या होगा, इसका क्या होगा, क्या होगा बताओ। यानी कि ये जो सेल है, ये जो परमानेंट टिश्यू के सेल्स हैं, ये आपके अपने आप को स्पेशल सेल्स में कन्वर्ट कर चुके हैं, स्पेशल सेल्स में कन्वर्ट कर चुके हैं, जो कि परफॉर्म करेंगे बच्चे special function, special function perform करेंगे, जैसे कि आपका स्क्लेरेन्काइमा सेल, ठीक है, स्क्लेरेन्काइमा सेल्स, क्लियर है। स्क्लेरेन्काइमा सेल्स डेड सेल्स हैं, उनमें डिवीजन नहीं होता, क्लियर है।
आ रहा बच्चे समझ में? किसी को कोई भी दिक्कत? देखो सेकेंडरी से आपका जब सेकेंडरी परमानेंट टिश्यू बनेगा तो इस प्रोसेस को हम लोग बोलते हैं रीडिफ्रेंशिएशन। इसको क्या बोलते हो आप लोग? रीडिफ्रेंशिएशन। इतना क्लियर है? क्लियर है ना बच्चे इतना? चलो बहुत अच्छी बात है, आप सभी का क्लियर होते हुए चल रहा है, मैं बहुत खुश हूँ इस चीज़ से, ठीक है। अब चलो अब हम लोग शुरू करते हैं बच्चे एस फेज का, ठीक है। एस फेज के बारे में शुरू करते हैं। जी वन फेज में किसी को कोई परेशानी? जी वन फेज क्या मैं एक बार फिर से रिवाइज कर दूं बच्चे, आप लोगों का रिवाइज कर दूं जी वन फेज? आप लोग एक बार बता दो जल्दी से कमेंट बॉक्स पे, ठीक है। कमेंट बॉक्स पे आप वाई लिख दीजिए, अगर मैं रिवाइज करा दूं आपका तो कमेंट बॉक्स पे एक बार वाई लिख दीजिए आप लोग, ठीक है। जल्दी से लिख दो वाई कमेंट बॉक्स पे, फिर मैं एक बार रिवाइज करा देता हूँ। एक बार मैं चेक कर लेता हूँ क्या ये वीडियो सही चल रहा है या नहीं, ठीक है। मैं एक बार चेक कर लेता हूँ। Yes, it is going smoothly, बहुत अच्छी बात है, ठीक है बच्चे। चलो अब शुरू करते हैं एस फेज। एस फेज में देखो क्या होगा। यहाँ पे मैं पहले बना देता हूँ आपका, ठीक है। ये मैंने बना दिया बच्चे जी वन फेज, ये मैंने बना दिया है आपका जी वन फेज। और आप जानते हो कि जी वन फेज में ही क्या होता है आपका जी नॉट फेज होता है। जी वन फेज में ही क्या होता है बच्चे, जी नॉट फेज होता है। तो इस तरह से मैंने दिखा दिया, क्लियर है। जी नॉट फेज मैंने दिखा दिया है, जी नॉट फेज, ठीक है। हरे कृष्णा। फिर मैंने बना दिया बच्चे यहाँ पे एस फेज, ठीक है। फिर यहाँ पे बना दिया मैंने जी टू फेज। इसके बाद फिर आपका आ जाता है एम फेज। क्लियर है इतना? इतना क्लियर है बच्चे? चलो बहुत अच्छी बात है। अब हम बात करेंगे बच्चे एस फेज के बारे में, ठीक है। एस फेज के बारे में बात करने जा रहे हैं, जो कि आपका बी पॉइंट मैंने लिख दिया है, ठीक है। जी वन फेज में क्या था बच्चे, अगर हम लोग देखो जी वन फेज में अगर हम लोग क्रोमेटिन को देखें कैसा दिख रहा है, डीएनए, डीएनए को अगर देखें तो डीएनए कैसा दिख रहा है मैं ये दिखा देता हूँ। ये मान लो कि मैंने G one, in G one phase each chromosome is represented by single double standard DNA, ठीक है। जी वन फेज में बच्चे ईच क्रोमोसोम जो होता है, हर chromosome, each chromosome is represented by, is represented by, ठीक है, सिंगल डबल स्ट्रैंडेड डीएनए, ठीक है। हर जो क्रोमोसोम है वो कैसे रिप्रेजेंट होगा, सिंगल डबल स्ट्रैंडेड डीएनए के फॉर्म में रिप्रेजेंट। देखो जैसे मैंने यहाँ पे एक बना दिया, ये क्या हो गया आपका डीएनए, ठीक है, ये मैंने आपका बना दिया यहाँ पे डीएनए, दिख रहा है ये, क्लियर है। और बीच में मैंने बना दिया है सेंट्रोमियर, ठीक है, ये मैंने बना दिया है सेंट्रोमियर, कैसे दिखाने के लिए आपको, ठीक है। तो देखो ये जो कंडीशन है, ये जो कंडीशन है, this condition of chromosome is called as, ये जो कंडीशन है इस कंडीशन को बच्चे हम लोग बोलेंगे मोनाड कंडीशन। क्या बोलेंगे इसको हम लोग, मोनाड कंडीशन, ठीक है। एक सिंगल स्ट्रैंड है ना डीएनए का, ठीक है, जीवन फेज में, जीवन फेज में एक सिंगल स्ट्रैंड है, ठीक है, तो इसको हम लोग क्या बोल देंगे, मोनाड कंडीशन, ठीक है। लेकिन जो एस फेज में होगा बच्चे, एस फेज में क्या हो गया, डीएनए का कंटेंट डबल हो जाता है, ठीक है, डीएनए कंटेंट क्या हो जाता है, डबल हो जाता है। तो यहाँ पे देखो डबल मैंने बना दे रहा हूँ डीएनए कंटेंट, ठीक है। ये देखो यहाँ पे क्या मैंने बना दिया है, ठीक है, ये मैंने बना दिया बच्चे डायाड कंडीशन, ठीक है। आपका डीएनए कंटेंट डबल हो गया ना। एस फेज में आपका डीएनए रेप्लिकेशन होता है, आपको ये ध्यान होना चाहिए, ठीक है। मैंने आपको बताया था nuclear DNA replication takes place in S phase, clear है। तो ये डायाड कंडीशन हो गया क्रोमोसोम का, डायाड कंडीशन, ठीक है, डायाड कंडीशन ऑफ क्रोमोसोम, ठीक है। इसमें आपके दो डबल स्टैंडर्ड डीएनए हो गए, ठीक है। यहाँ पे क्या था, वन डबल स्टैंडर्ड डीएनए, ठीक है, वन डबल स्टैंडर्ड डीएनए था। यहाँ पे क्या हो गया, दो डबल स्टैंडर्ड डीएनए, एक स्टैंड ये, एक स्टैंड ये, क्लियर है।
ठीक है, ये आपको कब दिखेगा, एस फेज में दिखेगा आपको, ठीक है। ये आपको कब दिखेगा बच्चे, ये आपको दिखेगा एस फेज में, ठीक है। अब देखो इसके ऊपर की तरफ क्या होगा बच्चे, अगर हम लोग इसके ऊपर की तरफ देखें, यहाँ पे, यहाँ पे काइनेटोकोर की असेंबली हो जाएगी, यानी कि काइनेटोकोर की असेंबली भी आपकी एस फेज में ही होती है, ठीक है। काइनेटोकोर की असेंबली भी आपकी एस फेज में ही होती है। ये काइनेटोकोर क्या हुआ, असेंबल हो गया, काइनेटोकोर यहाँ पे असेंबल हो गया, ठीक है। काइनेटोकोर के बारे में अभी मैं बताता हूँ आप लोग को, ये एक तरह का प्रोटीनेशियस डिस्क होता है, ठीक है, अभी मैं इसके बारे में बताता हूँ। तो काइनेटोकोर की जो असेंबली है, ये ध्यान रखना आपको, काइनेटोकोर की जो बच्चे असेंबली है, ठीक है, वो कब होता है, एस फेज में, ठीक है। एस फेज में काइनेटोकोर की असेंबली होती है। काइनेटोकोर क्या है, ये आपका एक तरह का प्रोटीनेशियस डिस्क है। अभी इसके बारे में मैं पूरी चीजें क्लियर करूंगा, ठीक है। देखो बच्चे, एस फेज में जो क्रोमोसोम होता है वो दो डबल स्टैंडर्ड डीएनए का बना होता है, ठीक है। ये कंसिस्ट होता है टू डबल स्टैंडर्ड डीएनए का, क्लियर है। इसमें बच्चे आपका एक ही ऑर्गेनल है जो डुप्लीकेशन करता है, centriole is the only one organelle which duplicated in the S phase, ठीक है। सेंट्रियोल आपका यहाँ पे डुप्लीकेशन करता है, क्लियर है। सेंट्रियोल का क्या हो रहा है यहाँ पे, डुप्लीकेशन हो रहा है। हिस्टोन प्रोटीन का फॉर्मेशन होगा यहाँ पे, हिस्टोन प्रोटीन भी बनेगा यहाँ पे, histone protein formation, histone protein का फॉर्मेशन होगा, हिस्टोन का प्रोटीन का फॉर्मेशन होगा यहाँ पे। इनविजिबल फेज होता है ये, ठीक है, इसको हम लोग क्या बोल देंगे, इनविजिबल फेज, ठीक है, इसको हम लोग बोल देते हैं इनविजिबल फेज। बिकॉज, क्यों इनविजिबल फेज, बिकॉज डीएनए जो है, DNA which is duplicated in this phase, DNA which is duplicated, DNA which is duplicated in this phase not seen in this phase, ठीक है, DNA which is duplicated in this phase not seen in, not seen in this phase, clear है इतना। जो डीएनए डुप्लीकेट हुआ है इस फेज में, वो इस फेज में नहीं दिखता है, इसलिए इसको हम लोग क्या बोल देते हैं, इनविजिबल फेज। एस फेज को इसलिए हम लोग क्या और बोल देते हैं बच्चे, इनविजिबल फेज। इसको हम लोग प्री, ठीक है, जी टू फेज भी बोल सकते हैं, पोस्ट जी वन फेज भी बोल सकते हैं, ठीक है। ये डिफरेंट तरह के नाम है जो आप पुकार सकते हो, क्लियर है। और इसमें बच्चे आपका असेंबली होता है, असेंबली ऑफ काइनेटोकोर, ठीक है, assembly of kinetochore takes place, ठीक है। वो काइनेटोकोर से क्या होता है, स्पिंडल फाइबर फिर अराइज होता है आगे की तरफ, ठीक है बच्चे।
अब देखो कुछ नोट लिख लो आप लोग, कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स मैं बता देता हूँ, एक बार इसे लिख लो। पहला पॉइंट ये है कि जो आपका न्यूक्लियर डीएनए रेप्लिकेशन होता है, ठीक है, न्यूक्लियर डीएनए रेप्लिकेशन होता है, ये कहाँ पे होता है? न्यूक्लियस के अंदर, ठीक है। और ये कब होता है? एस फेज में होता है, ठीक है बच्चे। जो सेंट्रियोल होता है, सेंट्रियोल का डुप्लीकेशन, ठीक है, जो सेंट्रियोल का डुप्लीकेशन होता है, जो आपका सेंट्रियोल का डुप्लीकेशन होता है, ये आपका कहाँ पे होता है? साइटोप्लाज्म में, ठीक है। सेंट्रियोल का डुप्लीकेशन कहाँ पे होता है? साइटोप्लाज्म में, ठीक है। Centriole is only one organelle which double in S phase, ठीक है। सेंट्रियोल ही सिर्फ एक और ऐसा ऑर्गेनल है, only one organelle, only one organelle, ठीक है, which double in S phase, जो कि डबल होता है किसमें? एस फेज में। क्लियर है इतना? इतना क्लियर है बच्चे? चलो अब हम लोग तीसरी बात कर लेते हैं बच्चे काइनेटोकोर के बारे में, ठीक है। काइनेटोकोर के बारे में बात कर लेते हैं। यहाँ पे मैं एक जनरल क्रोमोसोम बना देता हूँ जिससे कि आपको अच्छे समझ में आ जाएगा, ठीक है। ये मैंने बना दिया क्रोमोसोम, ठीक है। यहाँ पे मैंने बना दिया है बच्चे आपका ये क्रोमोसोम। क्रोमोसोम के ऊपर मैं दिखा देता हूँ आपका प्रोटीनेशियस डिस्क, ठीक है। क्रोमोसोम के ऊपर मैंने ये दिखा दिया आपका ये प्रोटीनेशियस डिस्क, दिख रहा है ना प्रोटीनेशियस डिस्क। अब प्रोटीनेशियस डिस्क से बच्चे आपका क्या है, स्पिंडल फाइबर क्या है, एराइजेज है, यानी काइनेटोकोर एसोसिएटेड है किसके साथ, सेंट्रोमियर के साथ। ये हो गया आपका सेंट्रोमियर, ये सेंट्रोमियर हो गया, ठीक है, ये सेंट्रोमियर हो गया। इसे बच्चे हम लोग बोल देते हैं काइनेटोकोर, इसे हम लोग क्या बोल देंगे, काइनेटोकोर। सेंट्रोमियर हो गया, इसे बोल देते हैं हम लोग काइनेटोकोर। क्लियर है। ये क्या हो गया आपका, ठीक है, इसे हम लोग बोल देंगे स्पिंडल फाइबर, इसे क्या बोल देंगे हम लोग, स्पिंडल फाइबर। काइनेटोकोर जो होता है ये एक तरह का आपका प्रोटीनेशियस डिस्क होता है, प्रोटीनेशियस डिस्क होता है, हमेशा ध्यान रखना। असेंबली कब होती है, एस फेज में, ठीक है। असेंबली कब होती है इसकी, एस फेज में, ठीक है। तो ध्यान से सुनो, मैं एक लाइन बोल रहा हूं। Kinetochore associated with the centromere is a complex of protein, ठीक है, ये कॉम्प्लेक्स ऑफ प्रोटीन है, where spindle fibre attach to the chromosome, जहां पे स्पिंडल फाइबर अटैच होता है क्रोमोसोम के साथ during mitosis and meiosis and help in the proper segregation of sister chromatids, ठीक है, और हेल्प करता है प्रॉपर सेग्रीगेशन सिस्टर क्रोमेटिड्स का। देखो कैसे करेगा सेग्रीगेशन, मैं यहाँ पे बना के दिखा देता हूँ।
अब ये क्या करेंगे बच्चे, सेग्रीगेट करेंगे, ठीक है। सेग्रीगेट कैसे करेंगे, ठीक है, दिख रहा है ना, ये क्या हो गया, दोनों क्रोमेटिड्स क्या हो गए, अलग हो गए। अब इसको हम लोग यहाँ पे देखो, ये जो नीचे वाला है इसको हम लोग यहाँ पे बोल सकते हैं टू क्रोमोसोम, क्लियर है। ये जब होगा सेग्रीगेशन, जब होता है ना सेग्रीगेशन ऑफ क्रोमेटिड, तब ये पता चलता है। ये एस फेज में नहीं होता है सेग्रीगेशन, ये ध्यान रखना, ठीक है। मैं बस आपको ये समझाने के लिए इतना पार्ट बता रहा हूँ एज अ रफ वर्क, ठीक है। काइनेटोकोर की असेंबली आपको बस ये ध्यान रखना है, ये जो वाला जो पार्ट है वो कहाँ पे हो रहा है, एस फेज में हो रहा है, ठीक है। ये बस मैं समझाने के लिए आपको बता रहा हूँ, क्लियर है। हरे कृष्णा। अब ध्यान से सुनो बच्चे, मैं आप लोग को एक चीज और बताता हूँ, ध्यान से सुनिए आप लोग। फिफ्थ पॉइंट देखो, इफ cell हैप्लॉयड, अगर cell क्या है बच्चे, हैप्लॉयड है, यानी कि एन नंबर में है, ठीक है। तो यहाँ पे क्या होगा, आपका डीएनए कंटेंट वन सी है, और डीएनए कंटेंट क्या है, वन सी है। इधर मैंने लिख दिया डीएनए कंटेंट, ये क्या है, वन सी है। और ये फेज कौन सा होगा, G one phase, G one phase होगा, ठीक है। और cell कैसा है, हैप्लॉयड है। अगर बच्चे एस फेज में cell जाएगा, ठीक है, cell चला गया आपका किसमें, एस फेज में, ठीक है। अब ये कंटेंट कितना हो गया डीएनए का, कंटेंट हो जाएगा बच्चे टू सी, डीएनए कंटेंट कितना हो गया, टू सी हो गया। लेकिन cell कैसा है, cell हैप्लॉयड ही है, ये ध्यान रखना, cell क्या है, हैप्लॉयड ही है। अगर मान लो इफ cell इज डिप्लॉयड, अगर cell क्या हो गया आपका, डिप्लॉयड हो गया, यानी कि टू एन हम मान लेते हैं, ठीक है। अगर cell डिप्लॉयड हो गया तो यहाँ पे मैंने लिख दिया टू सी, cell डिप्लॉयड हो गया तो हमने लिख दिया टू सी, ब्रैकेट में मैंने कर दिया जी वन फेज, ठीक है। और यहाँ पे क्या है, cell है डिप्लॉयड। अगर मान लो कि हम एस फेज में देखें तो एस फेज में डीएनए कंटेंट क्या हो जाएगा, डीएनए कंटेंट बढ़ गया, यानी कि फोर सी हो गया एस फेज में, ठीक है। और आपका cell कैसा है, cell आपका डिप्लॉयड ही रहेगा, ये ध्यान रखना है, ठीक है। यानी कि डीएनए का कंटेंट, यानी कि डीएनए का अमाउंट इंक्रीज करता है, ठीक है। डीएनए कंटेंट, डीएनए अमाउंट क्या कर रहा है, इंक्रीज कर रहा है, लेकिन chromosome number, chromosome number remain same, chromosome number क्या है, रिमेन्स, ठीक है बच्चे, आ रही बात समझ में, क्लियर है? हरे कृष्णा। देखो ये मैं एस फेज की बात कर रहा हूं, ठीक है, एस फेज की बात कर रहा हूं मैं ये।
ठीक है। अब इसके बाद फिर बच्चे आता है आपका, ठीक है, जी टू फेज। लेकिन जी टू फेज स्टार्ट करने से पहले मैं सोच रहा हूँ एक बार आपका क्विक रिवीजन करवा दूँ, जितना भी मैंने अभी आप तक आपको पढ़ाया है। ठीक है, मैं एक बार क्विक रिवीजन करवा देता हूँ जितना भी पढ़ाया आप लोगों को। देखो बच्चे, आज मैंने शुरू किया है आपका जीवन फेज, इंटरफेज का पहला पार्ट जीवन फेज। जीवन फेज आपका ये है, दिख रहा है ना जीवन फेज। जीवन फेज में मैंने आपको बताया है कि सबसे लॉन्गेस्ट ड्यूरेशन होता है ये, ये लॉन्गेस्ट ड्यूरेशन होता है। इस फेज का दूसरा नाम क्या है बच्चे, इसको हम लोग साइड देखो ये आपका एम फेज के बाद हो रहा है तो इसको हम लोग बोल सकते हैं पोस्ट एम फेज। क्या बोल सकते हैं, पोस्ट एम फेज। ये एस फेज के पहले हो रहा है तो इसको प्री एस फेज भी बोल सकते हैं। ठीक है, मैंने आपको बता दिया है post M phase mitotic phase या फिर pre synthetic phase. S phase को हम लोग सिंथेटिक फेज भी बोलते हैं। ठीक है, इसको हम लोग बच्चे गैप वन फेज भी बोल सकते हैं या फिर फर्स्ट ग्रोथ फेज भी बोल सकते हैं। ठीक है, इसमें आपका cell का साइज बढ़ता है, cell न्यूक्लियस का साइज बढ़ता है, लॉन्गेस्ट ड्यूरेशन होता है ये एट टू टेन आवर्स। ठीक है, during this phase synthesis of nucleotides, amino acids, ATP, RNA and RNAP, protein synthesis, synthesis of amino acids, of histone protein. ठीक है, ये सारी चीजें इन्वॉल्व होंगी। और देखो जीवन फेज जो होता है वो दो ऑप्शन होते हैं जीवन के पास। ठीक है, पहला क्या जीवन फेज है, इसके पास दो ऑप्शन है। पहला जीवन से एस में ट्रांजिशन हो जाए, यानी कि जीवन फेज से जो cell है वो एस फेज में जा रहा है, यानी कि cell ने कमिट कर लिया है कि हम भैया सेल डिवीजन करेंगे ही करेंगे। ठीक है, और दूसरा ऑप्शन ये है जीवन से वो जी नॉट में चला जाए, यानी कि जी नॉट में चला गया, यानी कि सेल डिवीजन की एबिलिटी उसके अंदर खत्म हो चुकी है। ठीक है, यानी कि cell जो है, cell, cell division, cell की सेल डिवीजन की कैपेसिटी जो है, एबिलिटी जो है, वो क्या हो चुकी है, लॉस्ट हो चुकी है। और cell ने अपने आप को चेंज कर लिया है स्पेसिफिक सेल्स में, जो कि परफॉर्म करेंगे बच्चे specific function, for example sclerenchyma. ठीक है, मैंने आपको एक एग्जांपल पीछे दिया ना, ये देखो यहाँ पे क्या हो गया, ये प्राइमरी मेरिस्टेमेटिक टिश्यू है, यानी कि प्राइमरी मेरिस्टेम है।
इसने डिफ्रेंशिएट किया और बना लिया प्राइमरी परमानेंट टिश्यू। अब प्राइमरी परमानेंट टिश्यू के पास दो ऑप्शन है, एक तो टेम्प्ररी, दूसरा क्या है परमानेंटली। अगर टेम्प्ररी बेस पे बच्चे हम लोग देखें, टेम्प्ररी बेस पे सेल डिवीजन क्या होता है, इसमें लॉस्ट हो जाता है, ठीक है, यानी कि सेल डिवीजन की एबिलिटी टेम्प्ररी बेस पे लॉस्ट हो चुकी है अगर हम लोग टेम्प्ररी बेस पे देख रहे हैं तो, क्लियर है। और दूसरा क्या है आपका परमानेंटली लॉस्ट हो सकती है, हो सकती है सेल डिवीजन की एबिलिटी। अगर परमानेंटली लॉस्ट हो चुकी है तो वो अपने आप को ऐसे सेल्स में कन्वर्ट कर लिया है कि, कि वो स्पेशल सेल कहला रहा है, ठीक है। उसके कुछ स्ट्रक्चरल चेंज हो गए हैं, वो अपने आप को स्पेशल सेल्स में कन्वर्ट कर लिया है जो कि परफॉर्म करेंगे special function like sclerenchyma cell. Sclerenchyma cell क्या हो गया, मैकेनिकल सपोर्ट, क्लियर है, चीफ मैकेनिकल टिश्यू। और इसमें क्या है, इसको हम लोग बोलते हैं डेड सेल, ठीक है। स्क्लेरेन्काइमा क्या होता है, डेड सेल होता है, ठीक है। तो इसमें जो आपका डिफ्रेंशिएशन का प्रोसेस है, देखो डी डिफ्रेंशिएशन इस प्रोसेस को हम लोग बोल देंगे। जो सेकेंडरी मेरिस्टम है, सेकेंडरी मेरिस्टम जो है बच्चे, सेकेंडरी मेरिस्टम कन्वर्ट हो जाएगा आपका सेकेंडरी परमानेंट टिश्यू में, ठीक है। इस प्रोसेस को हम लोग बोल देंगे रीडिफ्रेंशिएशन। इस प्रोसेस को क्या बोल देंगे हम लोग, रीडिफ्रेंशिएशन। इतना क्लियर है ना आपका। अब देखो, हरे कृष्णा, जी वन से जी नॉट फेज, इसको हम लोग बोलते हैं बच्चे क्विसेंट फेज, या फिर सेल डिवीजन की एबिलिटी इसमें लॉस्ट हो चुकी है। जी नॉट फेज में क्या हो रहा है, cell do not divided but it is metabolically active. Cell क्या है, डिवाइड नहीं कर रहा है, लेकिन ये मेटाबॉलिकली क्या है, एक्टिव है। G naught phase exit from the G one phase, ठीक है, यानी कि या तो ये टेम्प्रोरी बेस पे एग्जिट हुआ है या फिर आपका परमानेंटली एग्जिट हो चुका है। सेल डिवीजन की एबिलिटी अगर आपका टेम्प्रोरी बेस पे लॉस्ट है, कि टेम्प्रोरी बेस पे लॉस्ट है, तो सेल डिवीजन की एबिलिटी वापस भी आ सकती है। अगर सेल डिवीजन की एबिलिटी वापस आ गई तो आपका ये पर, प्राइमरी परमानेंट टिश्यू से कन्वर्ट हो जाएगा किसमें, सेकेंडरी मेरिस्टम में। क्लियर है, क्लियर है बच्चे। चलो अब ये तो मैंने आपको बता ही दिया, ठीक है, ये मैंने बहुत ही डिटेल में आपको बता दिया है। अब आ जाते हैं एस फेज पे। एस फेज में मैंने आपको बताया कि मान लो कि जीवन में जो क्रोमोसोम होता है, ठीक है, वो किसके फॉर्म में दिखता है, क्रोमेटिन के फॉर्म में, ठीक है। लेकिन अगर हम लोग जीवन में जो क्रोमोसोम है वो रिप्रेजेंट करते हैं हम लोग सिंगल डबल स्टैंडर्ड डीएनए से। ये देखो सिंगल डबल स्टैंडर्ड डीएनए दिख रहा है ना तुमको, ये सिंगल डबल स्टैंडर्ड डीएनए दिख रहा है ना आपको, one single double standard DNA है। इस तरह की कंडीशन को बच्चे हम लोग बोलते हैं मोनाड कंडीशन, ठीक है, जिसमें सिंगल हो उसको हम लोग क्या बोल देंगे, मोनाड कंडीशन। सिंगल स्टैंड है तो मोनाड कंडीशन। ये जीवन फेज में आपको ऐसा दिखता है। जैसे ही आपका एस फेज आया, ठीक है, जैसे ही एस फेज आया डीएनए रेप्लिकेशन लगा। ठीक है, एस फेज में क्या हो रहा है, डीएनए रेप्लिकेशन, यानी कि डीएनए का कंटेंट डबल। देखो यहाँ पे डीएनए का कंटेंट डबल हो गया, ठीक है, एक स्ट्रैंड ये हो गया और एक स्ट्रैंड ये हो गया, यानी कि डीएनए कंटेंट क्या हो गया, डबल हो गया। ठीक है, और तो इस तरह की कंडीशन को हम लोग क्या बोलते हैं बच्चे, डायाड कंडीशन, यानी कि दो डबल स्टैंडर्ड डीएनए आ गए एस फेज। क्लियर है। Centriole is the only one organ, uh, one organelle which duplicated in the S phase. Centriole ही एक ऐसा ऑर्गेनल है जो कि डुप्लीकेट करता है एस फेज में। क्लियर है इतना। हिस्टोन प्रोटीन का फॉर्मेशन इसी फेज में हो रहा है। हिस्टोन प्रोटीन का फॉर्मेशन आपका इसी फेज में हो रहा है, यानी कि इससे पहले वाले फेज में क्या था, हिस्टोन प्रोटीन का फॉर्मेशन हुआ था नहीं, उसके अमाइनो एसिड्स का फॉर्मेशन, ठीक है, लेकिन हिस्टोन प्रोटीन का फॉर्मेशन आपका इस फेज में हो रहा है। क्लियर है बच्चे। इस फेज को बच्चे हम लोग इनविजिबल फेज भी बोलते हैं। क्यों? क्योंकि जो डीएनए आपका डबल हुआ है वो इस फेज में नहीं दिखाई देता, लेकिन डबल हो चुका है। ठीक है, क्लियर है, इसलिए हम लोग इसको इनविजिबल फेज भी बोलते हैं। एस फेज को आप लोग प्री जी टू फेज भी बोल सकते हो या फिर पोस्ट जी वन फेज भी बोल सकते हो। ठीक है, दो नाम से हम पुकार सकते हैं। ठीक है, अगर हम लोग असेंबली देखें काइनेटोकोर की, तो आपकी, आपका एस फेज में जो होता है काइनेटोकोर का भी असेंबली होता है। एस फेज में क्या होगा, काइनेटोकोर की असेंबली होगी यहाँ पे। ठीक है बच्चे, अब देखो यहाँ पे न्यूक्लियर डीएनए जो रेप्लिकेशन होता है, ठीक है, ये जो न्यूक्लियर डीएनए रेप्लिकेशन हो रहा है, जो न्यूक्लियर डीएनए रेप्लिकेशन है वो कब हो रहा, कहाँ पे हो रहा है, न्यूक्लियस में हो रहा है और एस फेज में हो रहा है। सेंट्रियोल डुप्लीकेशन आपका साइटोप्लाज्म में हो रहा है। Only one organelle which double in S phase, ये सिर्फ एक ही ऑर्गेनल है जो कि डबल हो रहा है एस फेज में। ठीक है, काइनेटोकोर, देखो यहाँ पे क्या है, आपका काइनेटोकोर का फॉर्मेशन हो रहा है। काइनेटोकोर से ही आपका स्पिंडल फाइबर्स अटैच होते हैं, जिसके द्वारा ये सेपरेट हो जाते हैं, क्योंकि हम लोग एन फेज, एम फेज में पढ़ेंगे सेपरेशन। क्लियर है, जब एम फेज में मेटाफेजिक प्लेट आएगा तो वहां पे कैसे हो रहे हैं, सेपरेट हो रहे हैं। क्लियर है, तो वहां पे हम लोग पढ़ेंगे। जो काइनेटोकोर होता है वो एक तरह का बच्चे प्रोटीनेशियस डिस्क होता है। ठीक है, काइनेटोकोर क्या होता है, एक तरह का आपका प्रोटीनेशियस डिस्क होता है। अगर हम लोग बात करें बच्चे इफ cell हैप्लॉयड, अगर cell क्या है, हैप्लॉयड है, ठीक है, तो इसमें देखो वन सी दिया हुआ है, वो कन्वर्ट हो जाएगा कितने में, टू सी में, यानी कि जी वन फेज जो है, ठीक है, इसमें हैप्लॉयड कंटेंट है। एस फेज में क्या है, इसमें भी हैप्लॉयड कंटेंट है, लेकिन आपका डीएनए कंटेंट क्या हो गया, डबल हो चुका है। अगर cell डिप्लॉयड है तब भी, भी वो डिप्लॉयड ही रहेगा एस फेज में, लेकिन डीएनए कंटेंट क्या होगा, टू सी से आपका फोर सी हो जाएगा एस फेज में, यानी कि डीएनए का कंटेंट क्या है, इंक्रीज कर रहा है, लेकिन क्रोमोसोम नंबर रिमेन्स।
इतना क्लियर है बच्चे? Thank you so much आपका इतना साथ देने के लिए। मैंने आप आज आपको एस फेज पढ़ाया, ठीक है, जी टू फेज पढ़ाया, ठीक है, जी टू फेज अभी मैं पढ़ाने जाऊंगा आपको। एस फेज पढ़ा दिया मैंने आज आपको, जी वन फेज पढ़ा दिया। इससे पहले मैंने इंट्रोडक्टरी पार्ट पढ़ा दिया था cell cycle का। तो इन सब चीज़ों को मैं डिटेल में आपका चला रहा हूँ बच्चे। इन ये जो लेक्चर्स हैं इसको छोड़ो नहीं, अगर आप साथ साथ अपना देख रहे हो, पार्ट वन भी देखो इसका cell cycle का, पार्ट टू ये है, पार्ट टू भी देखो, आपको सब कुछ समझ में आता रहेगा। इतना क्लियर है? चलो बहुत अच्छी बात है बच्चे। Thank you so much, good bye, take care, sweet dreams to all. हम फिर मिलेंगे पार्ट थ्री में cell cycle के, ठीक है बच्चे। तब तक के लिए आपसे अलविदा चाहता हूँ मैं। शब्बा खैर, शुभ रात्रि, गुड बाय, टेक केयर बच्चे, ठीक है। और आपको मैं बता देता हूँ कि आप मेरा कोड जल्दी से यूज़ करो। मेरा कोड है MD100, इसे आप यूज़ करो, अवेल करो, टेन परसेंट डिस्काउंट डायरेक्टली, ठीक है। सीधे आपको टेन परसेंट का क्या मिल जाएगा, डिस्काउंट मिल जाएगा। तो इसको आप अवेल करना मत भूलो। मैं फिर से बोल रहा हूँ कि जल्द से जल्द इसे अवेल करो, ठीक है बच्चे। तो thank you so much, good bye, take care, sweet dreams to all.